तो Python Fundamentals की वीडियो आ चुकी है और ये वीडियो थोड़ी लंबी है क्योंकि मैंने बहुत कुछ इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करके बताया है। ये वीडियो बाकी वीडियोस की तरह एनिमेटेड है पूरी की पूरी और हर एक चीज़ मैंने एनिमेशन की मदद से बताया है। और क्या बोलूँ, और तुम्हें यहाँ पर सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है और इसी तरह से बाकी वीडियोस भी आने वाली हैं। तो इसी तरह से वीडियो को देखते रहो और कोई भी डाउट हो तो उसको कमेंट में लिख दिया करो, क्योंकि तुम देख रहे होगे कि मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई कर देता हूँ। और वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि बाकी सारी अपडेट्स भी आते रहेंगी। तो शुरू करते हैं हमारा चैप्टर Python Fundamentals. हम इसमें सबसे पहले पढ़ने वाले हैं IPO Cycle के बारे में। IPO Cycle क्या होता है, कंप्यूटर किस तरह से काम करता है, इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट। हम पहले कुछ इनपुट देते हैं, कंप्यूटर उस चीज़ को प्रोसेस करता है और फिर हमें एक आउटपुट मिलता है। ये होता है हमारा IPO Cycle. तो इसे हम कहते हैं IPO Cycle. और ये करने के लिए हमारे पास एक प्रोग्राम होना मस्ट है, यानी एक प्रोग्राम। एक प्रोग्राम क्या होता है? एक प्रोग्राम जो होता है वो एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है जो कि हमारे प्रोसेसिंग को गवर्न करती है, ठीक है। Program is a set of instructions that govern the processing. इस चैप्टर में हम Python के बेसिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। उनमें आता है character set, tokens, expressions, statements, simple input output और, और भी कुछ चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं Python character set के बारे में। तो Python character set क्या होता है? Character Set वो सेट्स होते हैं जो कैरेक्टर्स Python में हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो भी कैरेक्टर्स Python में वैलिड होते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि जो कैरेक्टर्स लीगल होते हैं, ठीक है। तो Character Set एक ऐसा सेट है उन कैरेक्टर्स का जो कि Python में हम वैलिड तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो कैरेक्टर क्या होता है? कैरेक्टर यानी कि कोई भी लेटर हो गया, कोई डिजिट हो गया या फिर कोई सिंबल हो गया। और अगर हम लेटर की बात करें तो इसमें कैपिटल ए से कैपिटल जेड तक कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, फिर स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक इसमें भी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आता है डिजिट्स। डिजिट्स में क्या होता है, हम ज़ीरो से लेकर नाइन तक किसी भी नंबर को यूज़ कर सकते हैं और फिर कॉम्बिनेशन बना के कोई भी एक नंबर बना सकते हैं। फिर आता है स्पेशल सिंबल्स। तो बहुत सारे सिंबल्स हैं, तुम देख सकते हो यहाँ पर, ये सारे सिंबल्स तुम यूज़ कर सकते हो। फिर आता है वाइट स्पेसेस। ये क्या होते हैं, अब तुम कोई भी कैरेक्टर अगर टाइप कर रहे हो तो तुम्हें लिखा हुआ दिख रहा है वहाँ पर, तुमने कुछ भी कीबोर्ड से टाइप किया वो दिख रहा है तुम्हें। लेकिन कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं जिन्हें अगर तुम टाइप करो तो वो तुम्हें डायरेक्ट दिखेगा नहीं, ठीक है। वाइट स्पेसेस। और इसमें क्या क्या और चीज़ें आती हैं, टैब भी आता है इसमें, अगर तुमने कभी टैब यूज़ किया हो तो तुम जानते होगे। फिर एक कैरियज रिटर्न भी आता है, न्यू लाइन आता है, फॉर्म फीड आता है, इन चीज़ों के बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। अब Python में जो है वो सारे के सारे आस्की और यूनिकोड कैरेक्टर्स वो सारे के सारे इसमें वैलिड होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं टोकन्स के बारे में। टोकन्स क्या होते हैं? अगर हम किसी भी चीज़ को बनाने जाएँ तो उसका एक बेसिक यूनिट होता है। अगर तुम घर बनाने जाओ तो उसमें ब्रिक जो होता है वो बेसिक यूनिट तुम कह सकते हो। वैसे ही हमारे बॉडी में अगर तुम देखो तो हमारा जो सेल होता है उसे हम कहते हैं structure and functional unit of life. तो इस तरह से एक बेसिक यूनिट होता है किसी भी चीज़ को बनाने के लिए। तो हमारा जो प्रोग्राम होता है वो अलग-अलग यूनिट्स को कंबाइन करके बनता है, ठीक है।
तो अब वो यूनिट्स क्या होते हैं? अब उन्हीं यूनिट्स को हम टोकन्स कहते हैं, ठीक है? और उन टोकन्स को हम लेक्सिकल यूनिट्स या फिर लेक्सिकल एलिमेंट्स भी कहते हैं। यानी कि units, tokens, lexical units, lexical elements, ये सारी सेम चीज़ें हैं। और अब इन लेक्सिकल यूनिट्स में क्या क्या चीज़ें आती हैं, कितने तरह के होते हैं ये? तो ये होते हैं Keywords, Identifiers, Identifiers यानी नेम, इसके बारे में मैं तुम्हें बताऊंगा। फिर आते हैं Literals, Operators और Punctuators. तो इनमें से हम सबसे पहले बात करते हैं Keywords के बारे में। Keywords क्या होते हैं? अब Keywords कुछ ऐसे नाम होते हैं, ऐसे वर्ड्स होते हैं जो Python तुम्हारा समझ पाता है। जैसे कि अगर मैंने कुछ एक नाम रख दिया ए बी सी, अब Python इसको समझ नहीं पाता, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिन्हें Python का, का जो इंटरप्रेटर है, Python का जो इंटरप्रेटर है वो समझ जाता है। जैसे कि वाइल हो गया, फॉर हो गया, इफ़ हो गया। तुम ये जो वर्ड्स को यूज़ कर रहे हो अपने प्रोग्राम को बनाने में, तो कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका मतलब Python को पता है, तो वो क्या होता है, वो प्री डिफाइंड वर्ड्स होते हैं, उनको हम किसी वेरिएबल का नाम रखने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो Keywords क्या होते हैं? Keywords वो रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं जो हमारे इंटरप्रेटर को पता है कि उसका मीनिंग क्या है और हम उसका अब यूज़ नहीं कर सकते अपने किसी वेरिएबल को उस तरह से नेम करने के लिए। मान लेते कि हमारे पास एक कीवर्ड है फॉर, तो हम कोई एक ऐसा वेरिएबल नहीं बना सकते जिसका जो नाम हो वो फॉर हो। अब तुम्हारे पास एक लिस्ट आ रहा होगा, यहाँ पर तुम देख सकते हो ये Python में कुछ वैलिड Keywords होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं Identifiers के बारे में। अभी तक मैंने तुम्हें बताया कि कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि Python को पता होता है कि इन, इनका मतलब क्या है और ये उनमें अगर पास किया जाए तो तुम्हें तो उन्हें क्या काम करना है, ठीक है। लेकिन अगर आइडेंटिफायर के बारे में देखें तो आइडेंटिफायर वो नाम होते हैं जो हम रख सकते हैं, ठीक है। अगर मैं कोई अपना फंक्शन बना रहा हूँ खुद का, कोई एक वेरिएबल बना रहा हूँ खुद का, तो इन चीज़ों में मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कोई भी एक नाम रख सकता हूँ। और यहाँ पर ये रूल तुम समझ पा रहे होगे कि वो नाम जो है वो कोई कीवर्ड नहीं होना चाहिए, कोई एक रिजर्व्ड वर्ड नहीं होना चाहिए। तो मैं खुद से कोई एक नाम बना सकता हूँ, जैसे ए बी सी हो गया, एक्स वाई जेड हो गया, रमेश, सुरेश। तो ये सारे वर्ड जो हैं ये सारे हम एज एन आइडेंटिफायर यूज़ कर सकते हैं। अब आइडेंटिफायर बनाने के भी कुछ रूल्स होते हैं। क्या रूल्स होते हैं मैं तुम्हें बता देता हूँ। सबसे पहले आइडेंटिफायर जो कि है वो कीवर्ड नहीं होना चाहिए, ये मैंने अभी अभी तुम्हें बताया। दूसरा रूल क्या है कि पहला जो कैरेक्टर है वो एक लेटर होना चाहिए या फिर अंडरस्कोर हो सकता है, ठीक है। मतलब तुम अपने पूरे वेरिएबल के नाम में या फिर मतलब पूरे आइडेंटिफायर में कोई एक दूसरा कैरेक्टर यूज़ नहीं कर सकते, दूसरा कोई एक स्पेशल सिंबल नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। कैरेक्टर तो बहुत सारे यूज़ कर सकते हो, लेकिन कोई एक स्पेशल सिंबल कोई दूसरा नहीं यूज़ कर सकते, सिर्फ एक अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हो। या तो तुम उसे सबसे पहले लगा दो या तो सबसे बाद में लगाओ या फिर बीच में कहीं पर भी यूज़ करो। तो इस तरह से तुम सिर्फ अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हो, उसके अलावा और कोई स्पेशल सिंबल यानी कि डॉट हो गया, क्वेश्चन मार्क हो गया, ग्रेटर देन, ये सारे सिंबल्स का तुम यूज़ नहीं कर सकते हो। और पहला कैरेक्टर जो है वो एक डिजिट नहीं हो सकता है, ठीक है? पहला कैरेक्टर कभी भी तुम्हें कोई डिजिट नहीं रखना, तुम्हें डिजिट रखना है तो तुम बीच में रख दो या फिर एंड में रख दो, वो चलेगा, लेकिन कभी भी तुम्हें शुरू में नहीं रखना इसे। और हाँ एक और बात कि Python का जो हम यहाँ पर नाम रखने वाले हैं अपने वेरिएबल का, तो इसके पास कोई वाइट स्पेस नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं, मेरे को एक वेरिएबल बनाना तो उसका नाम मैं रमेश प्रसाद ऐसा अलग अलग नहीं लिख सकता हूँ। अगर मेरे को रमेश प्रसाद लिखना है तो मुझे मुझे उसे साथ में लिखना होगा, ऐसा नहीं है कि मैं एक स्पेस दे दूँ, ठीक है? तो पूरा एक एक वर्ड होना चाहिए, उसे ही हम एक Identifiers कह सकते हैं। और एक और बात कि Python जो है वो केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव मतलब ये लोअर केस और अपर केस के लेटर्स को अलग अलग तरह से ट्रीट करता है। मतलब अगर एक तुम एक वेरिएबल बना रहे हो स्मॉल ए और फिर एक दूसरा वेरिएबल बना रहे हो कैपिटल ए, तो इन दोनों को वो अलग अलग तरह से देखता है। इसे हम कहते हैं केस सेंसिटिव। अब आता है Literals. Literals क्या होते हैं? Literals में भी कुछ चीज़ें आती हैं। तो लिटरल हम सिंपली कह सकते हैं कांस्टेंट वैल्यूज़, ऐसे डेटा आइटम्स जिनका वैल्यू जो है वो फिक्स्ड हो, ठीक है। अब Python में बहुत सारे तरह के Literals होते हैं, तो हम पहले बात करते हैं स्ट्रिंग Literals के बारे में। तो स्ट्रिंग लिटरल क्या होते हैं? स्ट्रिंग जो, स्ट्रिंग क्या होता है? बेसिकली स्ट्रिंग क्या होता है, हम अगर अलग अलग कैरेक्टर्स का एक सीक्वेंस बना दें और उसे या तो सिंगल कोट या तो डबल कोट या फिर ट्रिपल कोट्स में रख दें, ट्रिपल और उन कोट से मैं इंक्लोज कर दें, तो हम उसे एक स्ट्रिंग कह सकते हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर कि किस तरह से हम एक स्ट्रिंग बना सकते हैं और कौन-कौन से तरीके गलत होते हैं स्ट्रिंग बनाने के। यहाँ पर मैंने एक नया फाइल बना लिया strings dot P Y, ठीक है। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर एक स्ट्रिंग को एक वेरिएबल में रखने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं एक ए नाम का एक वेरिएबल बनाता हूँ, इसमें मैं रखूँगा किसी स्ट्रिंग को। अब स्ट्रिंग को बनाते कैसे हैं, तो स्ट्रिंग को बनाने के लिए हम, हमें कुछ कैरेक्टर्स चाहिए, ठीक है। जैसे अगर तुम्हें अपना नाम लिखना हो, जैसे यहाँ पर मैं अपना नाम लिखता हूँ, यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख दिया, लेकिन अभी ये एक स्ट्रिंग नहीं है, इसे मुझे स्ट्रिंग बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं अब इसके लिए मैं अपने नाम को कोट्स के अंदर एनक्लोज कर दूंगा। कौन से कोट्स, या तो तुम सिंगल कोट्स का यूज़ करो, या तो तुम डबल कोट का यूज़ करो, या फिर ट्रिपल कोट का भी यूज़ कर सकते हो। मैं दिखाता हूँ अभी तुम्हें। जैसे मैं यहाँ पर सिंगल कोट का यूज़ करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने सिंगल कोट का यूज़ कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इस चीज़ को प्रिंट कराऊंगा। मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्रिंट ए, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिख दिया प्रिंट ए। तो यहाँ पर अगर मैं इसका आउटपुट देखूँ, इसे मैं रन करके देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो आउटपुट आया, यहाँ पर मेरा नाम जैसा का तैसा आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने एक स्ट्रिंग यहाँ पर बना दिया है। अब यहाँ पर कुछ नंबर भी हो सकता है, कोई कैरेक्टर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक स्ट्रिंग होता है। अब और कौन से तरीके हैं स्ट्रिंग बनाने के? दूसरा तरीका ये है कि मैं डबल कोट्स का यूज़ करूँ। तो यहाँ पर अगर मैं वो, तुम्हें वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने एक, एक डबल कोट लगा दिया, फिर यहाँ पर भी एक डबल कोट लगा दिया। फिर अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर भी तुम देख सकते हो सेम आउटपुट आ रहा है, कोई फ़र्क पड़ा, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, यानी कि ये भी एक स्ट्रिंग है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर ये जो देखो तुम यहाँ पर देख रहे होगे कि यहाँ पर मैंने डबल कोट लगाया हुआ है, ठीक है। तो तुम ये ध्यान रखना कि तुम्हारे जो कीबोर्ड है, तुम्हारा कीबोर्ड है, उसमें डबल कोट एक अलग चीज़ है और एक सिंगल कोट एक अलग चीज़ है। तो यहाँ पर अगर मैं सिंगल कोट को ही दो बार यूज़ करूँ, यानी कि ये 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 मैंने दो बार यूज़ कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर भी मैं वो सेम काम करता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, मैं यहाँ पर सिंगल कोट को दो बार यूज़ कर रहा हूँ। तो तुम देख सकते हो यहाँ पर ये वी एस कोड मुझे खुद ही बता रहा है कि अभी बना नहीं है स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग नहीं बना है, ठीक है। तो तुम्हें ये नहीं करना है, तो तुम्हें अगर दो कोट्स का यूज़ करना है तो तुम डबल कोट्स का यूज़ करोगे। ऐसा नहीं करना है तुम्हें कि तुम सिंगल कोट का यूज़ दो बार करोगे। अगर मैं यहाँ पर इसे रन करके दिखाऊँ तुम्हें तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये एरर आ रहा है, ठीक है, इनवैलिड सिंटैक्स आ रहा है। और दूसरी कौन सी चीज़ है कि यहाँ पर मैं अगर ट्रिपल कोट का यूज़ करूँ, ठीक है, और यहाँ पर शुरू में भी ट्रिपल कोट का यूज़ करूँ, फिर क्या आता है, फिर ये एक स्ट्रिंग बन चुका है। मैं इसे रन करता हूँ, ठीक है, तो ये यहाँ पर आउटपुट आ गया है। अब इनमें कुछ तो डिफरेंस होगा, वो हम कुछ देर में पढ़ने वाले हैं। फिलहाल तुम्हें ये जानना है कि स्ट्रिंग बनाने के कौन से कौन से तरीके सही होते हैं, कौन कौन से तरीके गलत होते हैं। तो इस तरह से हम स्ट्रिंग बनाते हैं, सिंगल कोट का यूज़ करके, डबल कोट का यूज़ करके और ये ट्रिपल कोट का यूज़ करके। और दूसरी बात जो तुम्हें ये ध्यान में रखनी है कि तुम जिस कोड से शुरू कर रहे हो तुम्हें उसी कोड पे ख़त्म करना है। अगर तुम सिंगल कोट से शुरू कर रहे हो तो तुम्हें सिंगल कोट, कोट पे ख़त्म करना है। अगर तुम डबल कोट से शुरू कर रहे हो डबल कोट पे ख़त्म करो, ट्रिपल कोट तो ट्रिपल कोट से ख़त्म करो। यहाँ पर मैं तुम्हें दिखा देता हूँ कि अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ, देखो तो फिर क्या आता है। मैंने यहाँ पर ट्रिपल कोट से शुरू किया और मैं सिंगल कोट पे ख़त्म कर रहा हूँ, तो अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर ये फिर से एरर आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये स्ट्रिंग जो है वो हम बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैं तुमसे कुछ पूछने वाला हूँ, यहाँ पर मैं अलग-अलग कंडीशंस देने वाला हूँ, उसमें तुम्हें ये बताना है कि क्या ये एक स्ट्रिंग है और इसका आउटपुट क्या होगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है कि मैंने यहाँ पर सिंगल कोट से शुरू किया, फिर सिंगल कोट पे ख़त्म किया। अब अगर मैं इसे ट्रिपल कोट बनाना चाहूँ, यहाँ पर मैंने एक और तुम्हें एक और चीज़ अभी नहीं बताई है कि यहाँ पर मैं अगर सिंगल कोट के बाद डबल कोट रख दूँ यहाँ पर, फिर उसके बाद यहाँ पर भी एक डबल कोट रख दूँ, तब क्या होता है, ज़रा मैं तुम्हें रन करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ क्या हो रहा है कि ये इस पूरे चीज़ को एक स्ट्रिंग मान ले रहा है, ठीक है। तो फिर मेरा ये डबल कोट जो है वो भी साथ में प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्ट्रिंग हम बता रहे हैं कि यहाँ से हमारा स्ट्रिंग जो है वो चालू है। यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा कि यहाँ पर ये ख़त्म हो रहा है। तो इस पूरी चीज़ को इसने एक स्ट्रिंग मान लिया, यानी कि ये जो डबल कोट यहाँ पर है और यहाँ पर एक डबल कोट है, इन दोनों को भी इसने एक स्ट्रिंग मान लिया। तो यहाँ पर मेरा डबल कोट भी प्रिंट हो जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये पता कर सकते हैं कि ये स्ट्रिंग है क्या, इसमें ए में प्रिंट क्या होने वाला है। अब अगर इसके जगह हम इसका उल्टा भी करते हैं, यानी कि अगर मैंने ये जो डबल कोट दिया है ये मैं बाहर रखूं और अंदर एक सिंगल कोट रखूं, सिमिलरली अगर ये करूँ तो क्या होगा, यहाँ पर मैं इसे रन करके दिखाता हूँ तुम्हें, तो भी ये जो है वो मेरा स्ट्रिंग बन चुका है। यहाँ पर इस बार क्या हुआ, इस बार Python ने इस चीज़ को स्ट्रिंग के रूप में रख लिया है, ठीक है। Python यहाँ से समझ रहा है कि ये एक स्ट्रिंग हम बनाना चाह रहे हैं, ठीक है, यहाँ से ये समझ रहा है, और उसके बाद क्या हो रहा है कि ये इस पूरे चीज़ को ये एक स्ट्रिंग बना दे रहा है और उसे वो ए में डाल रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पर हम ए को प्रिंट करवा रहे हैं तो फिर ये हमारा जो आउटपुट है वो निकल के आ जा रहा है। तो ये बहुत सिंपल है, इस तरह से हम एक स्ट्रिंग बना सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं नॉन ग्राफिक कैरेक्टर्स के बारे में। तो नॉन ग्राफिक कैरेक्टर्स ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जिन्हें हम टाइप करें लेकिन जिन्हें हम डालें अपने स्ट्रिंग में लेकिन वो दिखे ना, ठीक है। मान लेते हैं कि हमने एक स्ट्रिंग बना दिया हेलो नाम से, अब अगर मैं उसे प्रिंट कराना चाहूँ तो वो मेरे को पूरा का पूरा हेलो दिख जाएगा। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे Escape Sequences होते हैं। एस्केप सीक्वेंस क्या होते हैं वही मैं तुम्हें बता रहा हूँ। तो कुछ ऐसे नॉन ग्राफिक कैरेक्टर्स होते हैं, कुछ ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जिन्हें हम किसी एक स्ट्रिंग के अंदर डायरेक्टली नहीं टाइप कर सकते, तो इन्हें हम कहते हैं Escape Sequences. अब एस्केप सीक्वेंस की एक खास बात यह है कि इन्हें हम बैकस्लैश के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। पहले तुम बैकस्लैश लगाओगे, उसके बाद एक या एक से ज़्यादा कैरेक्टर लगा दोगे इसके साथ, उस तरह से हम एक एस्केप सीक्वेंस बना सकते हैं। अब देख लेते हैं हमारे पास कौन-कौन से Escape Sequences हैं। तो अभी हम देखने वाले हैं Escape Sequences क्या होते हैं Python में। तो यहाँ पर मैंने एक टेक्स्ट फाइल बनाकर रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने तुम्हारे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो सारे Escape Sequences यहाँ पर लिख के रखे हुए हैं, ठीक है। और भी होते हैं, तुम चाहो तो और भी देख सकते हो, लेकिन इतना तुम्हारे लिए मोर देन इनफ है। तो अभी मैं तुम्हें बता देता हूँ कि ये सब काम कैसे करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं एक नई फाइल बना लेता हूँ यहाँ पर। यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने escape sequence dot P Y नाम से एक फाइल बना लिया हुआ है। तो यहाँ पर अब मैं तुम्हें दिखाने वाला हूँ कि Escape Sequences होते क्या हैं। तो सबसे पहले उसके लिए मैं एक स्ट्रिंग बना लेता हूँ। यहाँ पर मैंने एस वेरिएबल एक स्ट्रिंग बना लिया है, ठीक है। इसके अंदर मैं स्ट्रिंग्स को स्टोर करने वाला हूँ। फिलहाल तो मैं यहाँ पर कुछ रख नहीं रहा हूँ और मैं एस को प्रिंट करवा देता हूँ, ठीक है। यहाँ मैं प्रिंट एस लिख रहा हूँ। अब देखते ज़रा आउटपुट में आता क्या है, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ तुम देख सकते हो ये मेरा आउटपुट है, क्योंकि एस में कुछ है नहीं तो यहाँ पर ये कुछ आउटपुट में कुछ लिखा हुआ आया नहीं है। तो अब हम यहाँ पर कुछ चीज़ें लिख देते हैं, जैसे कि क्या लिखें, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक टेक्स्ट डाल लिया है अपने एस वेरिएबल के अंदर और मैं इसको प्रिंट करवा रहा हूँ। यहाँ पर मैं सिंपली तुम्हें इसे रन करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, ये मेरा जो टेक्स्ट है वो लिखा हुआ आ जा रहा है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर इसके ऊपर डालने वाला हूँ Escape Sequences को, ठीक है। तो Escape Sequences ऐसे, ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें हम डायरेक्टली टाइप नहीं कर सकते, लेकिन हमें उन्हें आउटपुट में दिखाना होता है, ठीक है। तो क्या होता है ये, सबसे पहले शुरू करते हैं इससे, ठीक है, बैक स्लैश एन। यहाँ पर तुम इस चीज़ को ध्यान रखो कि ये बैक स्लैश है ना कि फॉरवर्ड स्लैश। तुम्हारे कीबोर्ड में दो, तुम्हारे कीबोर्ड में दो तरह के स्लैश होंगे, एक फॉरवर्ड एक बैकवर्ड। तो इस चीज़ का तुम्हें खासकर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर न्यू लाइन के लिए हम एक यूज़ करते हैं बैक स्लैश एन। तो इसका हम कैसे यूज़ करें यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर, यहाँ पर ये जो करना लिखा हुआ है इसके बाद मैं यहाँ पर अगर बैक स्लैश एन लिख दूँ तो क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक बैक स्लैश एन लिख दे रहा हूँ और उसके बाद पूरा का पूरा ये जो स्ट्रिंग है वो वैसा का वैसा ही है। अब क्या होता है, यहाँ पर तुम ध्यान रखो कि बैक स्लैश एन जो है वो मैं स्ट्रिंग के अंदर ही लिख रहा हूँ। अब मैं इसे अगर रन करूँ तो क्या होता है, यहाँ पर तुम देख सकते हो एक न्यू लाइन आ गया, यानी कि कमेंट करना और उसके बाद एक न्यू लाइन स्टार्ट हो रही है और उसके बाद फिर एक स्पेस आ रहा है। यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ एक स्पेस आ रहा है और उसके बाद फिर मत भूलना ये आ जा रहा है, यानी कि बैक स्लैश एन जहाँ पर हमने दिया हुआ है यहाँ से ये जो हमारा स्ट्रिंग है वो एक नई लाइन को स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा कि अगर मैं एक और स्ट्रिंग को ऐड करूँ, जैसे कि यहाँ पर मैंने एक आर लिखा हुआ है, ठीक है, और इसके अंदर मैं लिख दे रहा हूँ thank you, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, क्या देखो यहाँ पर मैंने बैक स्लैश एन यहाँ पर लास्ट में दिया नहीं है, ठीक है। तो क्या होगा, क्या ये thank you जो है वो क्या इसी लाइन में प्रिंट होगा, क्या ये एक ही लाइन में प्रिंट होगा या फिर एक नई लाइन बनाएगा ये। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करवाऊँ आर को, तो यहाँ पर मैं आर को प्रिंट करवा देता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसे रन करवाऊँ तो क्या होगा, क्या ये एक ही लाइन में पूरा का पूरा निपट जाएगा या फिर यहाँ पर तो मैंने बैकस्लैश एन लगाया हुआ है, चलो इसे मैं हटा देता हूँ। तो यहाँ पर तुम देखते हो, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कि लास्ट में मैंने बैकस्लैश एन लगाया नहीं हुआ है, ठीक है। यानी कि प्रिंट एस करेगा, ठीक है, ये इस चीज़ को ये प्रिंट करेगा और उसके बाद प्रिंट आर करेगा, ठीक है, thank you. तो क्या ये एक ही लाइन में पूरा का पूरा निपट जाएगा या फिर एक नई लाइन स्टार्ट करेगा, और अगर नई लाइन स्टार्ट करेगा तो क्यों करेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने बैकस्लैश एन तो लगाया हुआ है नहीं। तो चलो रन करके देखते हैं कि होता क्या है। यहाँ पर तुम देख रहे हो कि यहाँ पर एक न्यू लाइन स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमारी जो प्रिंट फंक्शन है, प्रिंट जो है वो हमारा एक फंक्शन है जो कि हमें स्क्रीन में कुछ प्रिंट करवा के देता है, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि इसके एक, इस पे एक पैरामीटर लगा हुआ होता है, वो क्या होता है, वो ये पैरामीटर होता है एंड इक्वल्स बैकस्लैश एन, ठीक है। यहाँ पर मैं बैकस्लैश एन लगा देता हूँ, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ रहता है इसमें, ठीक है। ये हमें दिखता नहीं है लेकिन ये लिखा हुआ रहता है, हम इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं इसे फिर से ऐसे रन करूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है, ये जैसा का तैसा प्रिंट हो गया, क्योंकि ये ऑलरेडी है इस प्रिंट वाले फंक्शन में, ठीक है। ये यहाँ पर भी है, यहाँ पर तुम्हें दिख नहीं रहा है लेकिन ये यहाँ पर है। तो अभी क्या, तो क्या होगा कि अगर हम यहाँ पर बैकस्लैश एन को हटा के सिर्फ एक स्पेस कर दें, ठीक है, ये करते हैं हम, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर ये क्या हो रहा है कि ये एस प्रिंट हो रहा है, उसके बाद सिर्फ एक स्पेस जो है यहाँ पर सिर्फ एक स्पेस आ जा रहा है और उसके बाद ये चीज़ प्रिंट हो जा रहा है, ठीक है। यानी कि अब तो तुम्हें भरोसा हो गया होगा कि यहाँ पर ये जो एंड है यहाँ पर बैकस्लैश एन रहता ही है, यहाँ पर भी है बैकस्लैश एन, यहाँ पर तुम्हें दिख नहीं रहा है लेकिन ये है। और एक और चीज़ होती है सेप, ठीक है, वो सेप क्या होता है, वो सेपरेटर, वो बताऊंगा मैं तुम्हें कुछ देर में, ठीक है। तो यहाँ पर तुम इस एंड को समझ चुके होगे। यहाँ पर मुझे तुम्हें सिर्फ एक बैकस्लैश एन का समझाना था, तो मैंने तुम्हें समझा दिया कि वो क्या होता है।
अब दूसरा Escape सीक्वेंस कौन सा है हमारे पास? बैक स्लैश टी ठीक है? तो बैक स्लैश टी क्या होता है? अगर तुम अपने कीबोर्ड पे देखो तो तुम्हें एक की दिख रहा होगा जो जिस पे लिखा होगा टैब, ठीक है? तो यहाँ पर मैं सिंपली अगर एंटर करूँ, यहाँ पर मैं पाँचवें लाइन में आ गया, अब मैं यहाँ पर स्पेस करूँ तो ये क्या कर रहा है? तो ये क्या कर रहा है? यहाँ पर ये मुझे एक स्पेस प्रिंट करके, यहाँ पर मुझे एक स्पेस दे रहा है, ठीक है? अगर मैं स्पेस को हटा दूँ और यहाँ पर मैं टैब लिखूँ तो ये क्या कर रहा है? ये यहाँ पर एक थोड़ा सा, यहाँ पर तुम देख सकते हो, यहाँ पर ये मुझे चार स्पेसेस दे रहा है, ठीक है? तो यहाँ पर ये मुझे चार स्पेस दे रहा है तो टैब जो है वो स्पेस से थोड़ी ज़्यादा स्पेस मुझे देता है। स्पेस क्या होता है? मुझे बस एक इतना स्पेस देता है कि वो एक सिंगल कैरेक्टर कंटेन कर पाए, लेकिन यहाँ पर ये टैब क्या होता है कि स्पेस से कुछ ज़्यादा देता है, ठीक है? तो ये रहा टैब। अब टैब को हम कैसे प्रिंट करते हैं? टैब, जैसे कि अगर मैंने तुम्हें बताया कि Escape Sequences वैसे कैरेक्टर्स होते हैं जिन्हें हम डायरेक्टली यहाँ पर टाइप नहीं कर सकते और हमें उसे दिखाना होता है आउटपुट स्क्रीन पे। तो बैकस्लैश एन भी वैसा ही है कि हम उसे अगर यहाँ पर अगर मैं सिर्फ एक एंटर कर दूँ, ठीक है, तो यहाँ पर ये ऐसा नहीं होगा कि कमेंट करना एक अलग लाइन में आएगा और दूसरे लाइन में ये आएगा, मत भूलना, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं आएगा। तो उसके लिए मुझे बैकस्लैश एन का यूज़ करना पड़ा ताकि मैं इसे बता पाऊँ कि तुम्हारे पास जो आउटपुट स्क्रीन है उसमें तुम एक नई लाइन स्टार्ट करो इस पॉइंट से, ठीक है। तो ये तो बैकस्लैश एन का काम। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बैकस्लैश टी का काम करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं स्पेस की स्पेस को हटाता हूँ मैं यहाँ पर और बैकस्लैश टी करूँ तो यहाँ पर ये मुझे एक टैब डाल के देगा, ठीक है। यानी कि thank अलग आएगा और उसके बाद कुछ चार स्पेसेस आ जाएंगे और उसके बाद यू अलग से आ जाएगा। तो ज़रा मैं इसे रन करके देखूँ, यहाँ तुम देख सकते हो यहाँ मेरे पास चार स्पेसेस आ गए। तो इस तरह से ये बैक स्लैश टी काम करता है, यानी टैब है। तो फिर और कौन सा Escape सीक्वेंस है हमारे पास? बैक स्लैश, ठीक है। अब बैक स्लैश क्या है? जैसे कि यहाँ पर मैं बैक स्लैश टी को हटा देता हूँ, यहाँ पर मैं सिर्फ एक बैक स्लैश रखता हूँ। अभी मैं इसे रन करता हूँ, क्या आएगा देखो, यहाँ पर ये क्या आया, thank और उसके बाद यू, ठीक है। ये ऐसा तो आ गया, लेकिन यहाँ पर एक सिंटैक्स वार्निंग मिल रही है मुझे, यानी कि यहाँ पर मैंने कुछ ऐसा किया है जो कि हमारे इंटरप्रेटर के लिए कन्वीनियंट नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं कैसे ओवरकम कर सकता हूँ? तो जब तुम यहाँ पर बैकस्लैश दे रहे हो तो हमारा जो इंटरप्रेटर है ये जैसी स्ट्रिंग के अंदर बैकस्लैश एन को जैसे ही ये स्ट्रिंग के अंदर बैकस्लैश को पकड़ता है तो ये ये समझ जाता है कि इसके अंदर ज़रूर कोई ना कोई Escape सीक्वेंस होगा, ठीक है। और फिर यहाँ पर इसे Escape सीक्वेंस कुछ मिला नहीं तो ये मायूस होके इसने छोड़ दिया। इसलिए मुझे यहाँ पर ये सिंटैक्स वार्निंग मिल रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है इनवैलिड Escape सीक्वेंस। तो यहाँ पर इसे Escape सीक्वेंस तो मिल नहीं रहा है, तो यहाँ पर मैं एक Escape सीक्वेंस बनाने वाला हूँ। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ thank you के जगह अगर मैं thank new लिखता हूँ, ठीक है, या फिर thank now, जो भी है, मैं thank new लिख देता हूँ। चलो Thank new लिख दिया मैंने। तो यहाँ पर ये क्या करेगा? बैक स्लैश एन यहाँ इसको पकड़ लेगा ये, ठीक है? तो इसको यहाँ पर एक एस्केप सीक्वेंस मिल जाने वाला है तो फिर यहाँ से ये एक नई लाइन बनाएगा। देखो thank अलग हो गया और उसके बाद फिर यू हो गया, ठीक है? यानी बैक स्लैश एन इसने अलग कर दिया। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर मुझे कोई एक ऐसा वर्ड यहाँ पर से स्टार्ट हो रहा है जो कि एन से शुरू हो या फिर टी से शुरू हो या फिर कोई भी ऐसा एक कॉम्बिनेशन मिल जाए जो कि इसे एक एस्केप सीक्वेंस बना रहा है तो वो यहाँ पर नहीं चलने वाला मेरा, ठीक है? वो गड़बड़ हो जाएगा। तो उसे मुझे ओवरकम करने के लिए यहाँ पर जब भी मैं इसे पहले मैं ठीक कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं thank you के जगह यहाँ पर मैं, यहाँ पर मेरे को इसे ठीक करना है, ठीक है? तो मैं चाहता हूँ कि जब मेरा ये प्रिंट हो thank you तो उसमें thank के बाद ये एक बैकस्लैश प्रिंट हो और उसके बाद फिर you print हो, ठीक है? तो ये मैं कैसे कर पाऊँगा? उसके लिए मुझे डबल बैकस्लैश डालना पड़ेगा, समझ गए? यानी कि अगर मैं दो बैकस्लैश डालता हूँ तो इसका मतलब होता है कि एक सिंगल बैकस्लैश प्रिंट करके देगा। मैं इसे रन करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर एक सिंगल बैकस्लैश आ गया। क्या होगा अगर मैं यहाँ पर तीन बैकस्लैश डालूँ? ज़रा मैं इसे रन करता हूँ। देखो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर फिर से वही चीज़ आ गया कि इनवैलिड एस्केप सीक्वेंस। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये जो बैकस्लैश बैकस्लैश है, इसे हमारे इंटरप्रेटर ने एक बैकस्लैश समझ लिया क्योंकि हमारा ये एक एस्केप सीक्वेंस ही है, ठीक है, यहाँ पर एस्केप सीक्वेंस ये बन रहा है, तो इसे इसने एक बैकस्लैश समझ लिया जो कि एक एस्केप सीक्वेंस बन गया, और उसके बाद फिर से ये हमारा ये चीज़ आ रहा है, ठीक है, और ये चीज़ आ रहा है तो इसके बाद तो कुछ मिल नहीं रहा है इसे, तो वापस से वो एरर हमें दे रहा है, एरर नहीं दे रहा है, यहाँ पर सिंटेक्स वार्निंग आ रहा है, समझ गए? ये एरर और सिंटेक्स वार्निंग अलग अलग चीज़ें हैं। तो अगर मैं यहाँ पर एक और बैकस्लैश ऐड करूँ, अब यहाँ पर मैंने even numbers of backslash add कर दिए, तब क्या होगा? जरा मैं इसे रन करके देखूँ तो यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा साफ सुथरा जो कोड है वो रन हो गया। यहाँ पर दो बैकस्लैश आ रहा है, यानी कि इन दोनों बैकस्लैशेस को एक बैकस्लैश एक एक बैकस्लैश मान लिया हमारे इंटरप्रेटर ने, और इन दोनों बैकस्लैश को एक बैकस्लैश मान लिया हमारे इंटरप्रेटर ने, यानी कि इधर का एक बैकस्लैश अलग हो गया, इधर का एक बैकस्लैश अलग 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 हो गया। तो इस तरह से मेरे पास दो बैकस्लैश यहाँ पर आ गए। तो ये था बैकस्लैश का एस्केप सीक्वेंस। अब क्या है, सिंगल कोट। तो सिंगल कोट हम कैसे डालेंगे यहाँ पर, जैसे कि तुम देख रहे हो यहाँ पर कि नहीं, यहाँ नहीं, एस्केप सीक्वेंस, हाँ इस प्रोग्राम में यहाँ पर मैं इसे पहले हटा देता हूँ। तो अभी मुझे देखना है सिंगल कोट, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि तुम देख रहे हो कि मैंने यहाँ पर thank you लिखा हुआ है, तो यहाँ पर अगर मैं सिंगल कोट यहाँ पर डाल दूँ, अब क्या होता है, ज़रा मैं रन करके दिखाता हूँ। रन हो गया, यहाँ पर मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं आया। लेकिन अगर मैंने इस स्ट्रिंग को, क्या होता कि अगर मैंने यहाँ पर इसे डबल कोट की जगह सिंगल कोट में ही एनक्लोज किया होता, ठीक है। अब ज़रा इसे रन करके देखते हैं। यहाँ पर ये मेरे को एरर देगा, ठीक है, सिंटेक्स एरर आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि देखो तुम यहाँ पर स्ट्रिंग को चालू कर रहे हो, फिर यहीं पर तुमने स्ट्रिंग को बंद भी कर दिया, फिर यहाँ पर तुम जो भी डाल रहे हो जो कि एक स्ट्रिंग इसे अब मानेगा नहीं है, क्योंकि हमारा जो स्ट्रिंग है वो बंद, यहाँ पर बंद हो चुका है, तो इस चीज़ को ये एक स्ट्रिंग मानेगा नहीं, ठीक है। तो ये एक अलग ही चीज़ हो गई इसके लिए, और क्या चीज़ हुई ये खुद नहीं समझ पा रहा है। देखो यहाँ पर तुम्हें इसलिए एरर आ रहा है। तो अब इस चीज़ को ठीक कैसे करें, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अपनी एक पूरी स्टेटमेंट लिखना चाहता हूँ, तो उसमें मुझे जाहिर सी बात है कहीं यहाँ पर मेरे को एक कोड का ज़रूरत पड़ेगा कहीं पर। तो मेरे पास दो तरीके हैं, या तो मैं बाहर को, यहाँ पर मैंने जो भी लिखा हुआ है बाहर में जो भी कोट यूज़ किया हुआ है तो उसको चेंज कर दूँ। जैसे कि अगर मुझे एक कोट यूज़ करना है सिंगल कोट अंदर में, तो मैं यहाँ पर बाहर में डबल कोट से एनक्लोज कर दूँ अपने पूरे स्ट्रिंग को, या फिर ट्रिपल कोट से इनक्लोज करूँ, या फिर क्या कर सकता हूँ मैं, या फिर क्या कर सकता हूँ मैं कि यहाँ पर एक बैकस्लैश दे सकता हूँ। यहाँ मैंने एक बैकस्लैश दे दिया, इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर ये एक सिर्फ एक कोट डालेगा, ठीक है, यानी thank print होगा और उसके बाद स्पेस देके एक कोट प्रिंट होगा और उसके बाद फिर एक यू आ जाएगा। ज़रा मैं इसे रन करके देखता हूँ। <clears throat> यहाँ पर तुम देख सकते हो सिंगल कोट आ गया है। अब सिंगल कोट आ गया है। अब यहीं पर अगर क्या होगा कि यहाँ पर मैंने तुम्हें ये दिखा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर मैंने किससे एनक्लोज किया हुआ है, डबल कोट से एनक्लोज किया हुआ है। तो यहाँ पर अगर मुझे इस बीच में कहीं डबल कोट डालना हो तो वो मैं कैसे करूँगा, इसका भी यहीं पर सेम है, यहाँ पर भी एक बैकस्लैश दे देता हूँ। तो इस चीज़ को ये एक बैकस्लैश मान लेगा, यानी कि इस चीज़ को ये एक एस्केप सीक्वेंस मान लेगा, यानी कि उसके बाद कमेंट करना और उसके बाद एक डबल कोट आएगा, उसके बाद फिर मत भूलना आएगा, ठीक है। तो ये रहा, तो तुम देख सकते हो मेरा इस तरह से आउटपुट आ जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने सिंगल कोट भी बता दिया और डबल कोट भी बता दिया। अब आता है बैकस्लैश, ये क्या होता है, तो बैकस्लैश कैसे यूज़ करें, पहले मैं इन चीज़ों को हटा देता हूँ यहाँ पर से। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर मैं एक बैकस्लैश जो एस्केप सीक्वेंस है उसको डालने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं बैकस्लैश बी लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि एक बैक स्पेस आ जाएगा, ठीक है। और बैक स्पेस हमारे कीबोर्ड में जो होता है उसका काम क्या होता है कि उसके पहले जो भी, यानी कि कर्सर के, यानी कि कर्सर के पहले जो भी लेटर है या फिर कैरेक्टर है उसे वो रिमूव कर देता है, डिलीट कर देता है, ठीक है। तो अगर मैं इसे रन करूं तो यहाँ पर देखो ये वही काम कर रहा है, कमेंट करना मत भूलना। और उसके बाद thank you, उसमें इसने वाई को बैकस्लैश कर दिया, यानी वाई को हटा दिया है, ठीक है। अगर तुम नोटपैड खोल लो अपने में और कहीं पर भी लेके जाओ अपने कर्सर को और उसके बाद फिर ये बैक स्पेस दबाओ तो ये वही काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बैक स्पेस तक देख लिया। अब आता है कैरिज रिटर्न। कैरिज रिटर्न क्या करता है देखते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मैं इसे हटा देता हूँ।
अब यहाँ पर जैसे कि मेरे पास दो Strings है, ऊपर का एक स्ट्रिंग अलग, नीचे का एक स्ट्रिंग अलग। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं एक बैक स्लैश are कर देता हूँ। अब मैं इसे रन करता हूँ, कोई चेंज आया नहीं, कोई चेंज नहीं आया, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ अभी देख, अभी बताता हूँ मैं तुम्हें। जैसे कि यहाँ पर मैंने बैक स्लैश are डाला तो यहाँ पर अभी तक कोई चेंज नहीं आया है, लेकिन क्या होगा कि अगर मैं बीच में कहीं पर डाल दूँ बैक स्लैश are, ये मैंने बैक स्लैश are डाला, अभी देखते क्या होता है। यहाँ पर तुम देख सकते हो हमारा जो स्ट्रिंग है वो काफ़ी बिगड़ चुका है। ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ? क्योंकि यहाँ पर मैंने क्या किया था, कमेंट करना मत, ठीक है, और उसके बाद एक स्पेस है, ठीक है, तुम्हें दिख रहा होगा यहाँ पर एक स्पेस है, उसके बाद फिर बी है, ठीक है। तो इतना तक मान लेते कि हमारे इंटरप्रेटर ने प्रिंट कर दिया। यहाँ पर तुम्हें ये आउटपुट नहीं दिख रहा है, लेकिन मान लो कि इसे इसने प्रिंट कर दिया और फिर भूलना, ठीक है, H U L N A, ठीक है, ये जो चीज़ है ये लिखा हुआ है। तो कैरिज रिटर्न का ये काम है कि कैरिज रिटर्न के बाद जो चीज़ें लिखी हुई है, ठीक है, उनको ये उठा के इधर रख दे और रिप्लेस कर दे, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास कितने कैरेक्टर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास पाँच कैरेक्टर्स हैं। यहाँ पर अगर हम गिनना शुरू करें तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, यहाँ तक है। तो अगर मैं H U L N A इसको यहाँ पर से रिप्लेस करूँ H U L N A और उसके बाद फिर एन टी आ जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास जो चीज़ बनेगा वो चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है H U L N A और उसके बाद फिर एन टी, ठीक है, यहाँ पर से देख रहे हो तुम एन टी, तो यहाँ पर ये एन टी लिखा हुआ है, उसके बाद फिर यहाँ से आके यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर पहले ये इसे ले रहा है और उसके बाद फिर बैक स्लैश are यानी कि कैरिज रिटर्न जो है वो क्या कर रहा है कि आगे की जितनी, जितने कैरेक्टर्स हैं हमारे पास वो उठा के इधर से रिप्लेस कर दे रहा है शुरू से, और उसके बाद इस स्ट्रिंग को प्रिंट कर रहा है। तो ये काम है बैक स्लैश are यानी कि कैरिज रिटर्न का। और फिर जो है वो जैसा का तैसा हमारा प्रिंट जो है वो हो रहा है। अब दूसरा कौन सा Escape सीक्वेंस है, वह फॉर्म फीड। तो ये फॉर्म फीड क्या है, तो फॉर्म फीड की ज़रूरत अभी तुम्हें नहीं है। जब तुम डॉक्यूमेंट्स बनाने लगोगे अपने Python Program से तो तुम्हें काम आएगा फॉर्म फीड। देखो फॉर्म फीड का मतलब क्या होता है कि एक नए, जैसे कि बैकस्लैश एन का काम क्या है कि एक नई लाइन को पकड़ लो। यहाँ तुम, यहाँ तक तुमने एक लिख लिया एक लाइन, अब उसके बाद बैकस्लैश एन यहाँ पर लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि एक बैकस्लैश एन का काम क्या है कि एक नई लाइन को पकड़ लो। उसी तरह से फॉर्म फीड का क्या है कि एक नए पेज को पकड़ लो, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तुम्हें उसका काम आने वाला नहीं है। तो इतने Escape Sequences तुम्हारे लिए अभी मोर देन इनफ है। तो ये थे Escape Sequences.
अब यहाँ पर हमारे पास अगर स्ट्रिंग की बात हो रही है तो मैं तुम्हें ये भी बता देता हूँ कि स्ट्रिंग कितने टाइप के होते हैं। स्ट्रिंग जो होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला सिंगल लाइन Strings, दूसरा मल्टी लाइन Strings.
तो अभी हम स्ट्रिंग के टाइप्स देखने वाले हैं। स्ट्रिंग का पहला टाइप होता है सिंगल लाइन स्ट्रिंग और दूसरा टाइप होता है मल्टी लाइन स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, सबसे पहले यहाँ पर अगर तुम ये प्रीवियस एग्जांपल देखो Escape Sequences का, तो मैं तुम्हें यहीं पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एस नाम का एक वेरिएबल है, इसमें एक स्ट्रिंग लिखा हुआ है, ठीक है, हमारे पास।
तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कि ये डबल कोट से एनक्लोज किया हुआ है, ठीक है। तो ये एक सिंगल लाइन स्ट्रिंग है, यहाँ पर ये सिंगल लाइन से एनक्लोज किया हुआ है, तो ये एक सिंगल लाइन स्ट्रिंग है, ठीक है। तो ये होता है सिंगल लाइन स्ट्रिंग। और अगर मुझे इसे मल्टी लाइन में करना है, ठीक है, तो मल्टी लाइन एक अलग स्ट्रिंग है। तो यहाँ पर नॉर्मली क्या तुम्हारे दिमाग में आएगा, तुम्हारे दिमाग में ये आएगा कि यहाँ पर ये अगर तुम्हें मल्टी लाइन में करना है कि अगर तुम thank को अलग लाइन में रखो और why you को अलग लाइन में रखो, तो यहाँ पर बैक स्लैश एन कर दो। लेकिन वो तो एक तरीका हो गया, वो हम यहाँ पर एक एस्केप सीक्वेंस डाल रहे हैं ताकि हमारा जो स्ट्रिंग है वो अलग लाइन में प्रिंट हो जाए। लेकिन हमारे मेरे को यहाँ पर रिप्रेजेंट ही करना है स्ट्रिंग को अलग तरह से, ठीक है, यानी कि मल्टीपल लाइन में हम मेरे को अपने कोड में ही लिखना है, ठीक है। तो मैं वो कैसे करूँगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपने कर्सर को ले आता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं सिंपली अगर एंटर करूँ तो नॉर्मली क्या लगेगा हमें कि एक मल्टी लाइन हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये नहीं होगा क्योंकि अभी अभी हमने एस्केप सीक्वेंस में पढ़ा था, तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है, ऐसे नहीं हो सकता ये। तो इसे मैं ठीक कर देता हूँ। तो ये thank you है, ठीक है। तो इसे मुझे मल्टी लाइन में करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पर, तो ये एक सिंगल लाइन स्ट्रिंग है, ये एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग तो है नहीं, ये भी एक सिंगल लाइन स्ट्रिंग है, मल्टी लाइन स्ट्रिंग तो है नहीं। तो मैं चाहता हूँ कि अब मैं एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग को देखूँ कि वो कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो उसके दो तरीके हैं, या तो तुम सिंगल कोट और डबल कोट का ही यूज़ करके बना सकते हो, ठीक है, तुम ऐसे बना सकते हो, उसका एक अलग तरीका है। और दूसरा एक है ट्रिपल कोट्स का, ठीक है। तो मैं यहाँ पर तुम्हें पहले ट्रिपल कोट वाला दिखा देता हूँ, वो ज़्यादा ईजी है, ठीक है। चलो, तो मैंने यहाँ पर इस चीज़ को एक स्ट्रिंग बना लिया ट्रिपल कोट्स के अंदर। तो अभी क्या हो रहा है कि मैं इस चीज़ को अगर यहाँ पर एंटर कर दूँ, ठीक है, तो तुम देख सकते हो यहाँ पर कुछ चेंज हुआ नहीं। अगर मैं इसे यहाँ पर अभी रन करूँ तो क्या होता है, यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर बैकस्लैश एन नहीं डाला है तो भी एक नई लाइन में चला जा रहा है। ये किस चीज़ का मैजिक है, ये इस ट्रिपल कोट्स का मैजिक है। तो ट्रिपल कोट्स हमें क्या मदद करता है कि हम एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग को बना पाएँ, ठीक है। तो ये था ट्रिपल कोट का मैजिक। और दूसरा कौन सा तरीका है कि हम मल्टी लाइन स्ट्रिंग को बना पाएँ, वो ये तरीका है कि मान लेते कि ये मेरे पास ये जो आर स्ट्रिंग है, ठीक है, तो इससे मान लो कि हमें बनाना है, क्या बनाना है, मल्टी लाइन स्ट्रिंग बनाना है। तो अगर मैं इसे एक एंटर कर दूं और एंटर करने के बाद यहाँ पर ये तुम्हें वी एस कोड पहले से ही बता दे रहा है कि ये वर्क नहीं करने वाला है, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ कि यहाँ पर मैं एक बैक स्लैश डाल देता हूँ। यहाँ पर बस अब मेरा काम खत्म हो गया है। मैं इसे अगर रन करूँ, यहाँ तुम देख सकते हो ये मल्टी लाइन स्ट्रिंग तो आ गया, लेकिन ये प्रिंट कैसे हो रहा है, ये एक सिंगल लाइन में ही प्रिंट हो जा रहा है। तो यहाँ पर ये चीज़ तुम्हें ध्यान रखना है कि अगर हम इस तरह से प्रिंट करें, यानी एक बैक स्लैश, यानी कि एक बैक स्लैश का यूज़ करें और उसके बाद हम अपने लाइन को मल्टी लाइन स्ट्रिंग बना रहे हैं, तो वो हमें आउटपुट में नहीं दिखने वाला। लेकिन अगर हम यहाँ पर जो है वो ऐसे करके एंटर कर दें, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक एंटर कर दिया कमेंट करना, उसके बाद फिर एक एंटर कर दिया और उसके बाद हम यहाँ पर ट्रिपल कोट्स का यूज़ कर रहे हैं। तो इस चीज़ में क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक नई लाइन स्टार्ट हो जा रही है, ठीक है। तो नई लाइन कब स्टार्ट हो रही है? जब हम ट्रिपल कोट्स का यूज़ कर रहे हैं और अपने कोड में ही एंटर किए जा रहे हैं, मतलब कि अलग अलग लाइंस में काम किए जा रहे हैं और ट्रिपल कोट्स में कर रहे हैं। तो इस तरह से हम एक, ये एक तरीका हो गया मल्टी लाइन स्ट्रिंग बनाने का। और दूसरा कौन सा तरीका है कि हम इस सिंगल लाइन स्ट्रिंग के अंदर, यानी कि सिंगल कोट से जो स्ट्रिंग है जिसे हम एनक्लोज कर रहे हैं, तो उसमें हम एंटर डाल दें और, और यहाँ पर हम एक बैकस्लैश डाल दें, ठीक है। तो बैकस्लैश अगर हम डालेंगे तो ये इस चीज़ को एक स्ट्रिंग मान लेगा, ठीक है। और ये प्रिंट कैसे करेगा, ये देखो यहाँ पर ये अलग तरीके से प्रिंट नहीं कर रहा है, ये यहाँ पर सीधा साधा यहाँ पर thank you को प्रिंट कर दे रहा है, ना कि ये एक दूसरी लाइन शुरू कर रहा है। दूसरी लाइन कौन शुरू कर रहा है, ये तरीका, ठीक है, ये ट्रिपल कोट्स का। तो ये था एक तरीका। अब मैं तुम्हें एक नई चीज़ बताने वाला हूँ जो कि है साइज ऑफ स्ट्रिंग, यानी स्ट्रिंग का साइज कितना है, कितने कैरेक्टर्स होते हैं स्ट्रिंग में, ये कैसे पता करें। अब तुम बोल रहे हो कि यहाँ पर हम गिन लेते हैं, यहाँ कितने कैरेक्टर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, गिन लिया, हो गया। तो स्ट्रिंग का क्या लेंथ है वो हमने पता कर लिया। लेकिन हमारे पास एक फंक्शन भी होता है और उस फंक्शन का नाम है लेन फंक्शन, ठीक है। वो हमें क्या करके देता है, वो हमें स्ट्रिंग का जो है वो लेंथ वो बता के देता है। तो मैं वहाँ पर, तो मैं यहाँ पर तुम्हें वो चीज़ बताता हूँ कि वो क्या है। तो यहाँ पर मैंने लेन फंक्शन का यूज़ किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं प्रिंट के अंदर क्या कर रहा हूँ, लेन ऑफ आर करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हम एक फंक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। पहले फंक्शन का नाम होता है, ठीक है, जब हम उसे कॉल कर रहे होते हैं तो, तो पहले फंक्शन का नाम होता है और उसके अंदर कुछ आर्ग्यूमेंट होता है, यानी किसी वेरिएबल को हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं या फिर किसी वैल्यू को डाल देते हैं, तो यहाँ पर उसे हम आर्ग्यूमेंट कहते हैं, ठीक है। जब हम उसे कॉल कर रहे होते हैं तब, फिलहाल हम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, यानी कि फंक्शन को बुला रहे हैं। तुम्हें बस इतना जानना है फंक्शन क्या होता है, वो मैं कुछ देर में तुम्हें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, ये प्रिंट भी एक फंक्शन है, ठीक है। तुम देख रहे हो कि यहाँ पर एक नाम है, उसके अंदर फिर उसके बाद फिर पैरेंथेसिस है और उसके अंदर कुछ वैल्यू है, ठीक है। और अब इस ये वैल्यू में भी क्या है, ये जो वैल्यू है वो भी एक फंक्शन है, तो ये एक फंक्शन है, फंक्शन का नाम, और उसके बाद ये इस तरह से हम इसके अंदर कुछ डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये अब कैसे काम करने वाला है, ज़रा मैं इसे तुम्हें रन करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हो रहा है कि प्रिंट हो रहा है एस, ठीक है, यहाँ पर ये एस प्रिंट हो गया, प्रिंट हो रहा है आर, ये आर यहाँ पर प्रिंट हो गया, प्रिंट हो रहा है लेन ऑफ आर, यानी कि आर में क्या लेंथ है, ठीक है। तो यहाँ पर तुम काउंट कर सकते हो, यहाँ पर ये पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो यहाँ पर ये नाइन प्रिंट हो गया, यानी कि आर में कितने कैरेक्टर्स हैं, नाइन, नाइन प्रिंट हो गया। अब यहाँ पर मेरे पास है एस, ठीक है, एस को मैं यहाँ पर प्रिंट करवा रहा हूँ कि एस में एस का जो लेंथ है वो क्या है। तो एस को अगर तुम काउंट करो तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, यहाँ पर मैंने काउंट कर लिया, ये ट्वेंटी फोर है, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो लेन फंक्शन काम करता है। अब यहाँ पर एक और चीज़ तुम्हें देखना है, यहाँ पर अगर मैं बैक स्लैश एन करूँ तो क्या होगा। जैसे कि अगर ये तो काफ़ी बड़ा हो गया, ट्वेंटी फोर है, चलो मैं यहाँ पर से हटाता हूँ और इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं बैकस्लैश एन करता हूँ, ठीक है। तो अब तुम बताओ मुझे कि इसकी क्या वैल्यू होनी चाहिए, इसके जो लेंथ है वो क्या होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए? क्या ये एक दो तीन चार पाँच होनी चाहिए, या फिर क्या इस चीज़ को ये एक मान लेगा, Escape Sequences को पूरा एक मान लेगा, यानी कि एक दो तीन चार ये होनी चाहिए, या फिर क्या ये सिंपली वाई ओ यू को तीन प्रिंट करने वाला है? क्या होगा ये? ज़रा मैं इसे रन करके देखूँ तो क्या हो रहा है, ये चार प्रिंट कर रहा है, ठीक है। क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि यहाँ पर बैकस्लैश एन जो है, यानी कि इस चीज़ को ये बैकस्लैश एन को एक Escape सीक्वेंस है जो कि उसको मैं, ये सिर्फ एक, एक कैरेक्टर मान रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगर इसे हटा के टैब कर दूँ, यानी कि बैकस्लैश टी कर दूँ, उसके बाद करूँ तो क्या हो रहा है, ये देखो, उसके बाद यहाँ पर, उसके बाद भी ये चार हो रहा है, यानी कि चाहे यहाँ पर, यहाँ पर तुम कोई सा भी Escape सीक्वेंस दे दो, ये उसे एक कैरेक्टर मान लेगा, ठीक है। तो ये लेंथ होता है Escape सीक्वेंस का। जैसे कि मैं इसे हटा के यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैंने यार्ड्स कर दिया, ठीक है, यहाँ पर मैंने यार्ड्स कर दिया, तो यहाँ पर ये थोड़ा अजीब तुम्हें बता रहा है। ऐसा क्यों बता रहा है? क्योंकि यहाँ पर मैंने एक सिंगल कोट का यूज़ किया और सिंगल कोट से ही यहाँ पर मैं शुरू कर रहा हूँ और ख़त्म कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मुझे क्या करना होगा बताओ? यहाँ पर मुझे शुरू करना होगा इसे बैक स्लैश से। तो यहाँ पर क्या होगा कि एक, एक Escape सीक्वेंस आ गया, तो इसका जो लेंथ है वो क्या होगा, एक दो तीन चार और ये एक पाँच, उसके बाद फिर ये छः, ये यहाँ पर छः प्रिंट होना चाहिए। ज़रा मैं इसे रन करके देखता हूँ, देखो यहाँ पर ये छः प्रिंट करके दे रहा है मुझे। तो इस तरह से मेरा जो लेंथ फंक्शन है वो काम करता है। और शायद मैंने तुम्हें बताया नहीं था, तो मैं इस बार तुम्हें बता देता हूँ कि एक टाइप नाम का भी फंक्शन होता है। तो यहाँ पर मैं उसे अगर टाइप कर दूँ, सिर्फ यहाँ पर मैं टाइप लिख दूँ, तो टाइप क्या करता है कि टाइप मुझे ये बताता है कि आर जो है वो कौन से डेटा टाइप का है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे रन करूँ अगर, तो यहाँ पर मुझे ये बता रहा है कि क्लास एस टी आर, यानी कि एक स्ट्रिंग डेटा टाइप का है। यहीं पर अगर मैं एस में कुछ और स्टोर कर दूँ, यानी कि नहीं, यहाँ पर मैं आर का जो टाइप है वो प्रिंट करवा रहा हूँ, तो मैं आर में कुछ और स्टोर कर देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर नाइन प्रिंट कर देता हूँ, नाइन स्टोर कर देता हूँ। तो नाइन को अगर मैं यहाँ पर रन करूँ तो यहाँ पर मुझे ये बता रहा है कि ये इंटीजर टाइप का है, ठीक है। वहीं अगर मैं nine point nine, nine four, nine point eight मैंने कर दिया, तो इसे मैं रन करूँ तो ये मुझे बता रहा है ये फ्लोट है, ठीक है। तो इस तरह से तुम जान सकते हो कि कोई भी वेरिएबल जो है वो कौन से डेटा टाइप का है, ठीक है। तो ये था टाइप फंक्शन और ये था लेंथ फंक्शन। और अभी मैं इसे पहले ठीक कर देता हूँ, उसके बाद हम कुछ और भी देखने वाले हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरा पहले जैसा प्रोग्राम था तो वो मैंने यहाँ पर वैसा ही कर दिया है। अब मैं यहाँ पर क्या दिखाने वाला हूँ तुम्हें, यहाँ पर मैंने तुम्हें अभी तक बताया कि हम लेंथ फंक्शन को कैसे यूज़ करते हैं किसी भी वेरिएबल का लेंथ को जानने के लिए, ठीक है। लेंथ फंक्शन को कैसे यूज़ करते हैं। तो क्या होगा अगर मेरे पास ये जो स्ट्रिंग है वो मल्टी लाइन स्ट्रिंग हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं स्ट्रिंग को पहले छोटा कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसे छोटा कर दिया, यानी कि ताकि हम इसे आसानी से काउंट कर पाएँ। यहाँ पर तुम देख सकते हो सिंपली यहाँ पर तीन कैरेक्टर्स हैं। तो मुझे क्या करना है कि मुझे मल्टी लाइन Strings का लेंथ जानना है, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं सबसे पहले ट्रिपल कोट्स वाले के बारे में बता देता हूँ।
ठीक है, ट्रिपल कोट है। और यहाँ पर मैं इस चीज़ को हटाता हूँ पहले, यहाँ पर इस चीज़ को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। कमेंट आउट क्या होता है कि अगर मैं इसे कमेंट आउट कर दूँ, यानी कि कंट्रोल और फॉरवर्ड स्लैश करूँ, ये सिर्फ विजुअल स्टूडियो कोड के लिए, ठीक है। और अगर तुम किसी और आईडी में कोड कर रहे हो तो उसके लिए तुम यहाँ पर सिंपली ये हैश लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक शॉर्टकट होता है कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश, उससे क्या होता है कि तुम्हारी कोई भी लाइन जो है वो कमेंट आउट हो जाती है। और कमेंट आउट हो रही है तो अब यहाँ पर तुम कुछ भी लिख दो, ये हमारा जो इंटरप्रेटर है वो उस चीज़ को रन नहीं करने वाला, उन चीज़ उस चीज़ को ये इग्नोर कर देने वाला, वो समझने नहीं वाला है। यहाँ पर तुम इसका फ़ायदा उठा सकते हो कि यहाँ पर अगर तुम लिख दो कि नीचे तुम किस चीज़ के बारे में तुमने कोड लिखा है, तो यहाँ पर तुम लिख सकते हो अ कोड अबाउट, यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो तुम, ठीक है। तो ये काम होता है कमेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे पहले जैसा कर देता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर इसे कमेंट आउट कर देता हूँ। इस बार मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ कैसे, इस बार मैं यहाँ पर सिंपली एक हैश का सिंबल यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पर मैंने ये कर दिया। या फिर एक और तरीका होता है यहाँ पर, जैसे कि अगर तुम हैश, हैश का यूज़ कर रहे हो और उसके बाद फिर तुम कमेंट लगा रहे हो, ठीक है, तो उसके बाद उसके बाद तुम जब न्यू लाइन पे आते हो और फिर तुमने यहाँ पर कुछ भी टाइप किया तो वो कमेंट नहीं रहता, ठीक है। तो तुम चाहते हो कि अगर तुम्हें मल्टी लाइन कमेंट्स बनाना है तो यहाँ पर तुम डायरेक्ट ट्रिपल कोट का यूज़ करो, ठीक है। उसके बाद नीचे कुछ भी लिख दो, ये सारा का सारा, उसके बाद फिर नीचे कुछ भी लिख दो, फिर नीचे कुछ भी लिख दो, ये सारा का सारा एक कमेंट हो गया जब तक तुम ट्रिपल कोट से उसे क्लोज नहीं करते। हो गया, ये मेरा पूरा का पूरा एक कमेंट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से कमेंट हम डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग बनाना चाहता हूँ, ये लो। तो यहाँ पर मैंने इसे एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग बना दी। तो अब अगर मैं इसका जो लेंथ है वो प्रिंट करूँ तो वो क्या आता है, यहाँ पर मैं अगर यहाँ पर लेन फंक्शन का यूज़ करूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर लेन फंक्शन का यूज़ करूँ और मैं इसे रन करूँ तो मेरे पास क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, ठीक है। तो फोर क्यों आ रहा है, एक दो और यहाँ पर यू आ जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर इसे तीन आना चाहिए यहाँ पर, तो ये फोर क्यों आ रहा है? ऐसा इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पर जो एंटर किया हुआ है, हम यहाँ हमने यहाँ पर जो एंटर किया हुआ है, तो ट्रिपल कोट्स का ये मैजिक जो कि मैंने तुम्हें बताया था कि ऑटोमेटिकली ये समझ जाएगा कि यहाँ पर एक न्यू लाइन स्टार्ट करनी है। और न्यू लाइन को ये कैसे समझता है, बैक स्लैश एन की मदद से। तो यहाँ पर तुम्हें दिख नहीं रहा है वो, लेकिन यहाँ पर वो है, क्या है, बैक स्लैश एन, और बैक स्लैश एन जो है वो Escape सीक्वेंस है, तो इसलिए उसे वो एक कैरेक्टर काउंट कर रहा है, यानी कि एक कैरेक्टर वाई हो गया, एक कैरेक्टर ओ हो गया, एक कैरेक्टर हमारा Escape सीक्वेंस जो कि बैक स्लैश एन हो गया, और उसके बाद तीस और चौथा जो कैरेक्टर है वो यू हो गया, यानी कि इस तरह से हमारे चार कैरेक्टर्स बन गए, तो ये हमारे पास चार आ गया। तो इस तरह से हम लेन फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं मल्टी लाइन स्ट्रिंग के लिए। तुम्हारे एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है और ये तुम्हें कंफ्यूज कर सकता है, तो तुम इसका खास ख्याल रखो। और दूसरा कौन सा तरीका था कि हम एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग बना सकें? दूसरा ये तरीका था कि अगर हम सिंगल कोट के अंदर ही लिख रहे हैं अपने, अपने स्ट्रिंग को, तो उसके उसमें अगर हम एंटर कर दें और ऊपर में एक बैक स्लैश दे दे, ठीक है। तो हमारा ये मल्टी लाइन स्ट्रिंग बन गया। और हाँ, इसमें ये खास बात था कि ये जो है वो एक न्यू लाइन यहाँ पर स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसे रन करूँ तो यहाँ पर ये थ्री आ रहा है। क्यों ये थ्री आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर एक न्यू लाइन स्टार्ट नहीं हो रही है, यहाँ पर बैक स्लैश एन नहीं है यहाँ पर। ये इसका बस ये काम है कि ये इसे समझाए कि नीचे का जो लिखा हुआ है वो ऊपर में ही ले लो, ठीक है। यहाँ पर भले मैंने नीचे लिखा है लेकिन इसे ऊपर ले लो और एक स्ट्रिंग बना दो कंप्लीट। तो ये वाई ओ यू, तो इस तरह से ये मेरा थ्री हो गया लेंथ। तो ये इस तरह से लेंथ फंक्शन जो है वो काम करता है।
अब हमारे पास नेक्स्ट जो Literal है वो है न्यूमेरिक Literal. अब न्यूमेरिक अब न्यूमेरिक Literal के भी टाइप्स होते हैं, कौन-कौन से? इंट, फ्लोट और कॉम्प्लेक्स। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंटीजर्स की। तो इंटीजर्स हम सब जानते हैं क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव वाले सारे जो होल नंबर्स होते हैं उन्हें हम इंटीजर्स कहते हैं। ध्यान रहे कि कोई भी डेसिमल पॉइंट वाले जो नंबर्स होते हैं जैसे कि 1.2, 2.3, इस तरह की चीज़ों को हम इंटीजर्स में नहीं काउंट करते हैं। इन चीज़ों को हम किन में काउंट करते हैं? फ्लोट में। अगर तुम्हें किसी भी नंबर में डेसिमल दिख जाए, डेसिमल पॉइंट दिख जाए, यानी कि 1.0 भी दिख जाए अगर, तो वो भी एक फ्लोट डेटा टाइप है। और नेक्स्ट कौन सा है हमारे पास? कॉम्प्लेक्स। हम सबने अपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स नंबर्स के बारे में। तो उसमें हम एक चीज़ यूज़ करते हैं जिन्हें हम कहते हैं iota, under root minus one. इस चीज़ को हम स्मॉल आई से रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जे से रिप्रेजेंट करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारे नंबर को कॉम्प्लेक्स बनाने में हेल्प करता है। अब यहाँ पर हम कॉम्प्लेक्स नंबर को ए प्लस बी जे के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, जिनमें से ए और बी जो है वो फ्लोट नंबर्स होते हैं, ठीक है, वो फ्लोटिंग नंबर्स होते हैं, यानी डेसिमल वाले नंबर्स होते हैं। और यहाँ पर ये जो जे है ये सिंपली रिप्रेजेंट करता है अंडर रूट माइनस वन को, यानी आयोटा को, जो कि एक इमेजिनरी नंबर है। और यहाँ पर अब तुम्हें ये जो फॉर्म दिख रहा है ए प्लस बी जे, तो इसमें मैं तुम्हें बताना चाहूँगा कि कौन सा पार्ट कौन सी चीज़ है। तो ए जो है वो हमारा रियल पार्ट है और बी जो है वो इमेजिनरी पार्ट है। तो इस तरह से हम एक कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने Python प्रोग्राम में। बाकी और भी ऑपरेशंस हम कर सकते हैं अपने कॉम्प्लेक्स नंबर पे। अभी देखते हैं इंटीजर लिटरल्स के बारे में। अब यहाँ पर हमारे पास जो इंटीजर के Literal हैं इनमें तीन टाइप्स होते हैं। सबसे पहला डेसिमल इंटीजर Literal. अब ये डेसिमल वो फ्लोट वाला नहीं है, वो फ्लोटिंग पॉइंट वाला ये डेसिमल नहीं है, डेसिमल पॉइंट वाला नहीं है, ये डेसिमल नंबर सिस्टम वाला डेसिमल है। जैसे हम कभी भी नॉर्मली बात करते हैं तो हम डेसिमल नंबर सिस्टम में ही बात करते हैं। जैसे कि अगर हम बोल रहे हैं कि यहाँ पॉइंट ए से पॉइंट बी का डिस्टेंस जो है वो वन किलोमीटर है, तो यहाँ पर ये जो वन है वो डेसिमल नंबर सिस्टम ही में ही है। तो इसे मुझे किसी और नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डेसिमल नंबर सिस्टम ही हमारा जो है वो हम यूज़ करते हैं। अब दूसरा जो सिस्टम है वो है ऑक्टल इंटीजर लिटरल्स का। इन्हें हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? इन्हें रिप्रेजेंट करने के लिए हम शुरू में ज़ीरो लगाते हैं, उसके बाद एक स्मॉल ओ लगाते हैं और उसके बाद हम कोई भी अपना डिजिट जो है वो लिख देते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल तुम देख सकते हो, अब नेक्स्ट हमारे पास आता है हेक्साडेसिमल इंटीजर Literal. इसमें क्या होता है, इसमें अगर हमें रिप्रेजेंट करना है, यानी हेक्साडेसिमल में अगर हमें अपने नंबर को रिप्रेजेंट करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले ज़ीरो लिखेंगे, उसके बाद एक्स लिखेंगे और उसके बाद कोई भी हेक्साडेसिमल इंटीजर को लिख देंगे। तो इस तरह से हेक्साडेसिमल इंटीजर Literal का हम काम कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर एक और बात यह है कि इन चीज़ों को उतना डेप्थ में तुम्हें जानने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर बहुत कम काम आने वाला है अभी तो फ़िलहाल तो हमें इनका बहुत कम काम आने वाला है। अब हमारे पास है फ्लोटिंग पॉइंट Literals. इन्हें हम रियल Literals भी कहते हैं और इन्हें हम दो तरीक़ों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सबसे पहला फ्रैक्शनल फॉर्म और दूसरा एक्सपोनेंट फॉर्म। फ्रैक्शनल फॉर्म हमारा जो हम नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं, जैसे 2.0, 17.5, माइनस थर्टीन पॉइंट ज़ीरो, इस तरह से ये सारे जो हैं ये वैलिड हैं फ्रैक्शनल फॉर्म के लिए। और अगर मैं इनमें इनवैलिड बताऊं तो इनवैलिड कौन-कौन से होते हैं, जैसे अगर तुम सिर्फ सेवन लिख दो तो ये कोई फ्रैक्शनल फॉर्म है नहीं। अगर तुम सेवन पॉइंट ज़ीरो लिखते हो तो वो वैलिड है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ अगर तुम सेवन लिख रहे हो तो वो कोई फ्रैक्शनल फॉर्म है नहीं। फिर तुम लिख रहे हो प्लस सेवनटीन बाय टू, ठीक है, तो यहाँ पर तुम डिवीजन इस सिंबल का यूज़ नहीं कर सकते हो, तुम्हें डायरेक्ट एक नंबर लिखना है। फिर यहाँ पर तुम देख सकते हो एक और हमारे पास एक एग्जांपल है जो कि लिखा हुआ है seventeen comma two five zero point two six two. यहाँ पर तो दो चीज़ें गलत यहाँ पर मुझे दिख रही है कि यहाँ पर तुम कॉमा किसी नंबर में यूज़ नहीं कर सकते हो। यहाँ पर हम अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकते हैं। कभी भी हम जब हम कुछ हिसाब कर रहे होते हैं तो हम अपने फ़ायदे के लिए कॉमा की यूज़ कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर जब हम Python में काम कर रहे होंगे तो हम किसी नंबर के बीच में यहाँ पर कॉमा नहीं देंगे। और साथ में यहाँ पर तुम देख सकते हो दो डेसिमल पॉइंट्स हैं, तो डेसिमल पॉइंट्स दो नहीं होते, सिर्फ एक ही होते हैं। तो अभी यहाँ पर है एक्सपोनेंट फॉर्म। तो एक्सपोनेंट फॉर्म क्या होता है? एक्सपोनेंट फॉर्म को रिप्रेजेंट करने के लिए हम दो पार्ट का यूज़ करते हैं, सबसे पहला मैंटीजा और दूसरा एक्सपोनेंट। जैसा कि मेरे पास एक नंबर है 5.8, इन्हें हम किन किन तरह से लिख सकते हैं? इन्हें हम क्या हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं 0.58 point five eight into ten, क्या इस तरह से लिख सकते हैं? हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर एक चीज़ है इंटू टेन की पावर, टेन की पावर क्या है, वन है, लेकिन फिर भी यहाँ इंटू और टेन की पावर इस चीज़ का हम यूज़ कर रहे हैं, कोई बात नहीं, आगे देखो। तो देखो 5.8 को हमने लिखा 0.58 point five eight into ten to the power one, तो इसे हम क्या लिख रहे हैं, 0.58 ई ज़ीरो वन, ठीक है। यहाँ पर हम ई लिख रहे हैं, ई का मतलब क्या है, इंटू टेन की पावर, यानी कि 0.58 इंटू टेन की पावर यहाँ पर वन है तो यहाँ पर ज़ीरो वन लिख दिया मैंने। तो यहाँ पर मैंटीजा पार्ट क्या हो गया, ई के पहले जो है यानी कि एल एच एस के साइड में जो है वो मैंटीजा पार्ट हो गया 0.58, और जो एक्सपोनेंट पार्ट है वो ई के आर एच एस में जो है वो एक्सपोनेंट पार्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर दो पार्ट है तुम्हें दिख रहे होंगे, ई का मतलब है इंटू टेन की पावर और मैंटीजा पार्ट जो है वो एल एच एस में है, एक्सपोनेंट पार्ट जो है वो आर एच एस में है। और यहाँ पर एक और बात कि एक्सपोनेंट को एक इंटीजर होना मस्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या क्या चीज़ें वैलिड है, क्या क्या चीज़ें इनवैलिड है वो मैं बता देता हूँ तुम्हें।
तो हमारे पास यहाँ पर कुछ वैलिड एग्जांपल्स हैं। सबसे पहला one five two E zero five, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो एक्सपोनेंट पार्ट जो है यहाँ पर वो एक इंटीजर है, कोई फ्लोटिंग पार्ट नहीं है यहाँ पर। फिर अगला example one point five two E zero seven, तो यहाँ पर ये जो मैंटीसा पार्ट है ये फ्लोटिंग है, तो ये चल जाएगा। अब यहाँ पर है हमारे पास one seven two point E three, ठीक है, तो इसको ये बाय डिफ़ॉल्ट one seven two point zero ये मान लेगा और उसके बाद ई थ्री ये ले लेगा। और उसके बाद हमारे पास है point two five E minus four, तो यहाँ पर ये बाय डिफ़ॉल्ट इसको ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मान लेगा। यहाँ पर जो मैंटीसा पार्ट है उसको ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मान लेगा और उसके बाद ये जो एक्सपोनेंट पार्ट है वो माइनस फोर, ये तो है ही वैलिड क्योंकि ये एक इंटीजर है। फिर हमारे पास है थ्री पॉइंट ई थ्री, तो इसको भी ये थ्री पॉइंट ज़ीरो मान लेगा और उसके बाद ई थ्री मान लेगा, तो थ्री इंटू यानी three point zero into ten की पावर थ्री ये हो जाएगा। तो इस तरह से ये वैलिड है। अब हमारे पास कुछ इनवैलिड एग्जाम्पल्स भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं तुम्हें बताता हूँ क्या है वन पॉइंट सेवन ई। अब यहाँ पर ई के बाद मैंने कुछ लिखा नहीं है तो ये तो इनवैलिड हो गया ना, क्योंकि मैं एक्सपोनेंट पार्ट में यहाँ पर कुछ दे नहीं रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इसे कहा है कि एक्सपोनेंट पार्ट में कुछ है और फिर मैं इसे दे नहीं रहा हूँ एक्सपोनेंट पार्ट में कुछ, तो ये तो इनवैलिड हो गया। फिर बाद में हमारे पास है zero point one seven E two point three, यहाँ पर तुम देख सकते हो टू पॉइंट थ्री जो कि एक इंटीजर होना चाहिए था, तो यहाँ पर ये इंटीजर है नहीं, ये एक फ्लोटिंग पॉइंट है। यहाँ पर एक और एग्जाम्पल है हमारे पास seventeen comma two two five E zero two, ठीक है। तो ये भी हमारा इनवैलिड एक्सपोनेंट फॉर्म हो गया, लेकिन ये कोई एरर नहीं देगा हमें। तो ये एरर क्यों नहीं देगा, मैं चाहता हूँ इस चीज़ को तुम कमेंट में लिख कर बताओ, अगर किसी को पता है तो बताओ, वरना मैं खुद कमेंट में लिख दूंगा। अब हमारे पास है बूलियन Literals। अब बूलियन भी एक हमारा एक डेटा टाइप होता है, ठीक है, और इनमें हम दो चीज़ें स्टोर कर सकते हैं, या तो ट्रू या तो फॉल्स। अब इन्हें हम किस तरह से लिखते हैं ये तुम्हें ध्यान रखना है। ट्रू अगर तुम लिख रहे हो तो उसमें तुम टी कैपिटल लिखोगे, फॉल्स लिख रहे हो तो एफ कैपिटल लिखोगे। और इन्हें हम बूलियन ट्रू और बूलियन फॉल्स भी कहते हैं। तो ये क्या बताता है हमें कि कोई एक कंडीशन जो है वो या तो ट्रू है या तो फॉल्स है। उस चीज़ को समझने के लिए या फिर प्रोग्राम में कुछ काम में लाने के लिए हम बूलियन Literals का हेल्प लेते हैं। अब हमारे पास आता है स्पेशल Literal नन। नन क्या है? नन हमारे पास एक ऐसी कांस्टेंट वैल्यू है जिसका मतलब है कुछ नहीं, ठीक है। अब अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे पास कोई एक Variable हो और उसको तुम कोई वैल्यू असाइन नहीं करना चाहते हो, लेकिन फिर भी तुम चाह रहे हो कि तुम्हारे पास उस प्रोग्राम में वो Variable रहे, तो तुम क्या करोगे? तो तुम उसको असाइन कर सकते हो नन, ठीक है। या तो तुम कुछ वैल्यू उसे असाइन कर सकते हो, या फिर अगर तुम्हें कुछ नहीं असाइन करना तो तुम नन यूज़ कर सकते हो। और भी तुम्हें बहुत ज़्यादा काम पड़ने वाला है नन Literal का, तो ये धीरे धीरे चीज़ें ये तुम्हें समझ आती जाएंगी। अब हमारे पास जो अगला टोकन है वो है Operator का, ठीक है। तो Operators क्या होते हैं? तो अगर मैं तुम्हें सिंपल भाषा में समझाऊं तो तुम अगर वन प्लस टू कर रहे हो तो यहाँ पर प्लस यानी एडिशन ये हो गया Operator, वन बाई टू कर रहे हो तो ये डिवीजन का Operator हो गया, ठीक है। तो अलग अलग तरह के Operator होते हैं और जिन चीज़ों पे हम ये काम परफॉर्म कर रहे होते हैं, जैसे अगर तुम ऐड कर रहे हो दो नंबर्स का, मान लेते कि तुम वन और थ्री का एडिशन कर रहे हो, तो इसमें वन और थ्री जो है वो ऑपरेंड्स हो गए और ये जो एडिशन वाला जो है ये Operator हो गया।
तो ये होते हैं Operators. अब Operators जो है वो ऑपरेंड्स पे कुछ काम परफॉर्म करके हमें देते हैं, ठीक है। अब हमारे पास अलग-अलग तरह के Operators होते हैं। कौन-कौन से Operators होते हैं हम एक-एक करके देखने वाले हैं। सब, सबसे पहले यूनरी ऑपरेटर। यूनरी ऑपरेटर हम उन्हें कहते हैं जिनके लिए हमें बस एक ऑपरेंड की ज़रूरत हो, जैसे कि unary plus, unary minus, bitwise complement. फिर आता है बाइनरी Operators. जब हमें दो ऑपरेंड्स की ज़रूरत हो तो उसे हम कहते हैं बाइनरी Operators. अगर हम दो ऑपरेंड्स के बीच में कोई एक ऑपरेटर का यूज़ कर रहे हैं उन्हें हम कहते हैं बाइनरी Operators. अब आते हैं अरिथमेटिक Operators. अब यहाँ पर बेसिक मैथमेटिक्स में जो भी Operators का तुम यूज़ करते हो, जैसे कि एडिशन का, मल्टीप्लिकेशन का, मॉड्यूलस का, मॉड्यूलस का हम यूज़ करते हैं रिमाइंडर निकालने में, ठीक है। तो इसे भी हम देखने वाले हैं। फिर एक्सपोनेंट का, और यहाँ पर ये फ्लोर डिवीजन, ये तुमने पढ़ा नहीं होगा लेकिन मैं तुम्हें बता देता हूँ कि फ्लोर डिवीजन क्या होता है। तो जैसे कि अगर तुम कर रहे हो थ्री बाय टू, ठीक है, अगर तुम थ्री बाय टू कर रहे हो तो तुम्हारे पास क्या आंसर आएगा, तुम्हारे पास आएगा वन पॉइंट फाइव। लेकिन वहीं अगर तुम थ्री फ्लोर डिवीजन टू कर रहे हो तो यहाँ पर तुम्हारे पास वन पॉइंट फाइव नहीं आएगा, यहाँ पर तुम्हारे पास सिर्फ वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो फ्रैक्शनल फॉर्म है, फ्रैक्शनल पार्ट है उस आंसर का, उसको ये नेग्लेक्ट कर देता है, ये सिर्फ एक इंटीग्रल पार्ट में ला के देता है, ठीक है। तो अभी हम मान लेते हैं हमारे पास एक एक्सप्रेशन है जो कि है फोर बाय टेन, तो इसका आंसर हम सब जानते हैं ज़ीरो पॉइंट फोर होगा। लेकिन वहीं अगर हमारे पास फोर फ्लोर डिवीजन टेन हुआ तो इसका आंसर क्या होगा, कमेंट में लिख के बताओ। और फिर सब्ट्रैक्शन भी आ जाता है। फिर हमारे पास आता है bitwise operator. Bitwise operator कौन कौन से होते हैं, एंड ऑपरेटर होता है, और फिर बिटवाइज एक्सक्लूसिव और होता है यानी जॉर ऑपरेटर, फिर बिटवाइज और होता है, ठीक है। तो इन्हें हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एंड को हम इस एंड वाले सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, और बिटवाइज एक्सक्लूसिव और यानी जॉर को हम इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, और और को हम इस स्ट्रेट लाइन वाले सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इनका यूज़ अभी तुम्हें देखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हम जब प्रोग्रामिंग में आगे चीज़ें पढ़ेंगे, जैसे if else वाली चीज़ें पढ़ेंगे, तो वहाँ पर मैं तुम्हें इन चीज़ों का यूज़ दिखाऊंगा और तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा ये। फिर हमारे पास आते हैं शिफ्ट ऑपरेटर। इनमें शिफ्ट लेफ्ट और शिफ्ट राइट ऐसी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो अभी तुम्हें बस नाम जानना है, बाकी मैं इनका काम क्या-क्या होता है वो मैं तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा। फिर आता है आइडेंटिटी ऑपरेटर। इसमें क्या आता है, इज़, और फिर आता है is not. अब ये इज़ और is not क्या है, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें बताऊंगा जब हम अलग-अलग तरह के डेटा टाइप्स पढ़ेंगे। अभी तक तुमने क्या पढ़ा है, नंबर्स के डेटा टाइप्स पढ़े तुमने, स्ट्रिंग्स पढ़ा है, फिर फ्लोट पढ़ा है। तो आगे हम और भी डेटा टाइप्स पढ़ने वाले हैं, जैसे कि सेट हो गया, फिर डिक्शनरी, लिस्ट, टपल्स, इस तरह के अलग-अलग डेटा टाइप्स हैं जिनमें हम, अ, अपने डेटा को स्टोर करते हैं अलग-अलग तरीके से। तो इनमें हम अलग-अलग ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, इनमें हम लूप्स लगाते हैं, इनमें हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स लगाते हैं। तो उसमें हम इन Operators का यूज़ करने वाले हैं। कौन-कौन से आइडेंटिटी Operators, is और is not.
फिर हमारे पास आता है रिलेशनल Operators. अगर तुम्हारे पास दो नंबर है तो या तो उनमें से एक बड़ा होगा या तो छोटा होगा या तो इक्वल होंगे दोनों, ठीक है। तो रिलेशनल Operators यही है कि less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, equal to equal to और not equal to. यहाँ पर दो नई चीज़ें, अगर तुम प्रोग्रामिंग के फील्ड में नई नए हो तो यहाँ पर तुम्हारे, तुम्हें दो चीज़ें नई दिख रही होंगी, इक्वल टू इक्वल टू और not equal to. तो इक्वल टू इक्वल टू हम कब यूज़ करते हैं, जब भी हम किसी दो नंबर का या फिर किसी, या फिर किसी दो वेरिएबल का कंपैरिजन कर रहे हो, ठीक है। अगर हम सिंगल, हम सिंगल इक्वल टू कब यूज़ कर सकते हैं, जब हम किसी वेरिएबल में किसी चीज़ को असाइन कर रहे होते हैं तो उस वक्त हम सिंगल इक्वल टू यूज़ करते हैं। लेकिन जब हम कंपेयर कर रहे होते हैं, यानी if statement में अगर हम कुछ कंपेयर कर रहे होते हैं तो उस टाइम हम डबल इक्वल टू का यूज़ करेंगे। और उसी तरह से यहाँ पर आता है not equal to, ठीक है। जैसे हम सब जानते हैं कि one is not equal to two, ठीक है, तो not equal to ये है, इसे हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एक एक्सक्लेमेशन मार्क और उसके बाद इक्वल टू। फिर हमारे पास आता है Assignment operator. Assignment operator यहाँ पर तुम देख सकते हो इक्वल टू। यहाँ पर अभी भी मैंने तुम्हें बताया था कि अगर किसी वेरिएबल में कुछ वैल्यू अगर तुम्हें असाइन करनी है तो तुम यहाँ पर सिंगल इक्वल टू का यूज़ करोगे। इन चीज़ों को मैं तुम्हें अच्छे से बता देता हूँ, रुको।
तो यहाँ पर मैंने दो फाइल बनाकर रखा हुआ है, पहला फाइल है Assignment operator dot T X T और दूसरा है इसी का Python फाइल, ठीक है। तो Python फाइल में अभी तक मैंने कुछ बनाया नहीं है, यहाँ पर मैं तुम्हें बनाकर दिखाने वाला हूँ कि इसमें क्या-क्या हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं इन चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास सारे Operators हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है Assignment operator. ये पता है तुम्हें क्या होता है, कोई भी एक वेरिएबल बना लो और उसमें कुछ भी असाइन कर दो, और जैसे कि मैंने यहाँ पर इसमें एट असाइन कर दिया, फिर मैं अगर इसे प्रिंट करा दूँ तो ये तुम जानते हो ये क्या होता है, ठीक है। तो अगर सिर्फ इक्वल टू लगा दे तो हम किसी वेरिएबल में कुछ चीज़ असाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर ये आउटपुट आ चुका है। तो Assignment operator इस तरह से काम करता है। फिर दूसरा जो है वो ये क्या करता है, ये असाइन करता है क्वोशेंट को, ठीक है। अब क्वोशेंट को असाइन करता है तो क्वोशेंट को कैसे असाइन करवाएं, तो जैसे कि मैं यहाँ पर फिर से ए लिख रहा हूँ और इस बार मैं क्या कर रहा हूँ कि इसमें असाइन कर रहा हूँ इसका क्वोशेंट, ठीक है। तो अभी तुम्हें ये समझ नहीं आ रहा होगा ये कि ये हो क्या रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये होता क्या है, जैसे कि मैंने यहाँ पर पहले लिखा हुआ है ए is equals to eight, तो यहाँ पर क्या हुआ कि ए में एट असाइन हो गया, ठीक है। और अब क्या हो रहा है कि ए में जो भी चीज़ थी, ठीक है, ये, ये जो लाइन है वो मेरा क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि ए में जो भी चीज़ थी उसको डिवाइड कर दो टू से, ठीक है। अब एट को अगर टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फोर। ज़रा इसमें रन करके दिखाता हूँ, यहाँ तुम देख सकते हो ये फोर आ रहा है। और जब भी हम Python में कोई भी डिवीजन करते हैं, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिकली क्या करता है कि उस चीज़ को वो फ्लोट में कन्वर्ट करके देता है। ये Python की आदत है कि वो कभी भी तुम डिवीजन वाले ऑपरेटर का यूज़ करो, अगर तुम यहाँ पर ए ना प्रिंट करके सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री कर दो, ठीक है, तो यहाँ पर आना चाहिए टू, लेकिन यहाँ पर ये प्रिंट करके देगा टू पॉइंट ज़ीरो।
तो ये आ गया फ्लोट में। कभी भी हम डिवीजन यूज़ करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। तो ये था असाइन क्वोशंट का, ठीक है, ऑपरेटर। और अब है मेरे पास प्लस का, यहीं पर अगर मैं क्वोशंट के जगह मैं प्लस कर दूँ तो क्या होगा? अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि ए में जो भी चीज़ थी उसमें ऐड कर दो टू को, ठीक है। मैं इसे रन करूँ तो एट प्लस टू क्या होता है, टेन, आ गया यहाँ पर टेन। फिर क्या है, असाइन मल्टीप्लिकेशन, यहाँ पर एडिशन के जगह मैं यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन डाल के दिखाता हूँ मैं तुम्हें। एट इंटू टू सिक्सटीन, ये भी आ गया, ठीक है। अब क्या है, असाइन रिमाइंडर, ठीक है। तो इसके जगह मैं यहाँ पर जब मैं रिमाइंडर का साइन डालूंगा तो रिमाइंडर क्या होता है कि ये क्या कह रहा है कि ए जो है, यानी कि ए में एट है, ठीक है, तो ए को टू से डिवाइड करने पे रिमाइंडर क्या आता है, तो अगर मैं एट को टू से डिवाइड करूँगा तो रिमाइंडर ऑब्वियसली टू आएगा, ऑब्वियसली ज़ीरो आएगा। तो इसे मैं अगर रन करूँ तो यहाँ पर ये ज़ीरो आ रहा है। नेक्स्ट क्या है, डिफरेंस असाइन करने का, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर माइनस कर देता हूँ, ठीक है। तो ये असाइन क्या करेगा, डिफरेंस, यानी कि एट माइनस टू क्या हो जाएगा, सिक्स, आ गया सिक्स। अब क्या है, एक्सपोनेंट ऑपरेटर, ठीक है, यहाँ पर मैं एक्सपोनेंट ऑपरेटर लगाता हूँ तो ये क्या होगा कि मेरा एट का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, यानी एट के एक्सपोनेंट में टू डाल दो तो एट स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटी फोर। ज़रा मैं इसे रन करके देखता हूँ, आ गया सिक्सटी फोर। अब है मेरे पास फ्लोर डिवीजन, ठीक है, तो फ्लोर डिवीजन मैंने तुम्हें बताया क्या होता है। अगर मैं यहाँ पर फ्लोर डिवीजन लगा दूँ तो एट को अगर टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आना चाहिए फोर, या अगर हम यहाँ पर डिवीजन ऑपरेटर यूज़ करेंगे तो हमारे पास फोर पॉइंट ज़ीरो आएगा, लेकिन यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, फ्लोर डिवीजन कर रहा हूँ, तो ये मुझे सिर्फ फोर निकाल के देगा, ठीक है। यहाँ तुम देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास फोर आया। और यहीं अगर मैं कोई ऑड नंबर लगा दूँ यहाँ पर, जैसे कि जैसे कि मैं यहाँ पर थ्री लगाता हूँ, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर थ्री लगा रहा हूँ तो क्या आना चाहिए, अगर मैं सिर्फ डिवाइड करूँ, यहाँ पर मैं एट बाय थ्री करके दिखाऊँ तुम्हें तो क्या आना चाहिए, ये नंबर आना चाहिए, ठीक है। तो ये इसके जगह क्या ला के देगा मेरे को, सिर्फ टू ला के देगा। मैं इसे तुम्हें दिखाता हूँ, यहाँ पर अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर देखो ये मुझे सिर्फ टू ला के दे रहा है। तो इस तरह से ये Operators काम करते हैं। फिर आता है लॉजिकल ऑपरेटर। अब लॉजिकल Operators में क्या आते हैं, लॉजिकल एंड और लॉजिकल और। अब इससे पहले वाला जो चैप्टर था बूलियन लॉजिक, उसमें काफ़ी तरह के अलग-अलग लॉजिक गेट्स थे, लॉजिक सर्किट्स थे। मैंने बहुत अच्छे से उसमें भी एनिमेशन की हेल्प से बताया सब कुछ, तो वो तुमने अगर नहीं देखा है तो तुम देख सकते हो, पूरा का पूरा चैप्टर वन शॉट में कवर्ड है। तो अभी ये लॉजिकल Operators कौन-कौन से हैं, लॉजिकल एंड और लॉजिकल और। एंड और और में तो तुम्हें फ़र्क पता ही होगा, इतने बड़े हो गए होगे अभी तक तो तुम्हें पता ही होगा फ़र्क। अब आता है हमारे पास मेंबरशिप ऑपरेटर। मेंबरशिप ऑपरेटर हमारे पास दो होते हैं, एक होता है इन
और दूसरा होता है not in, मतलब अगर तुमने कोई कुछ अलग अलग चीज़ों का एक लिस्ट बनाकर रखा हुआ है और तुम किसी एक चीज़ को उसमें ढूंढ रहे हो तो या तो वो चीज़ वहाँ पर मिलेगी या तो नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर इन और not in का यही काम है कि ये इस तरह से चीज़ों को ढूंढ के दे। अगर मिल रही है तो फिर ट्रू रिटर्न करेगा, यानी कि ट्रू बताएगा कि हाँ मिल गई है। अब हमारे पास आते हैं Punctuators, ठीक है। तो Punctuators का क्या काम होता है, अब यहाँ पर तुम जो भी सिंबल्स देख रहे हो, जैसे कि सिंगल कोट हो गया, डबल कोट या फिर हैश। हैश का तुम कब यूज़ करते हो, कमेंट्स को डालने में, ठीक है। और फिर एक बैकस्लैश हो गया, ब्रैकेट्स हो गए अलग अलग तरीके के, एट the rate symbol और फिर कॉमा, कोलोन, ये सारे जो हैं ये सब जो भी हम यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम बनाने में, तो इसे हम, इन्हें हम Punctuators कहते हैं। अब हमारे पास एक और टॉपिक है Barebones of Python Program, ठीक है। तो अब हम देखने वाले हैं Barebones of Python Program, ठीक है। तो इनमें हम क्या देखने वाले हैं, statements, expressions, comments, function, block indentation, ये चीज़ें हम देखने वाले हैं कि किन चीज़ों को हम क्या बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, ठीक है। अब एक्सप्रेशन कोई ऐसी चीज़ होती है जिसका रिजल्ट कोई वैल्यू हो, मतलब कि अगर तुम यहाँ पर देखो, ठीक है, तो मैं अगर मान लेते हैं कि हमें ये नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, मान लेते हैं कि हमारे पास ये लिखा हुआ है वन प्लस टू इतना लिखा हुआ है, तो ये जो चीज़ है, ठीक है, यहाँ इस चीज़ को मत गिनो, यहाँ पर मैंने इसे सिर्फ कमेंट आउट करने के लिए लगाया है। तो ये जो चीज़ है इसे हम, इसका वैल्यू क्या होगा, थ्री, ठीक है। तो इसका कोई एक वैल्यू निकल के आ रहा है, तो ये एक एक्सप्रेशन हो गया मेरा, ठीक है। तो इसके जगह अगर मेरे पास ये ए होता, ए प्लस टू होता और ए में मैंने ऊपर में कहीं पर स्टोर करके रखा होता वन, तो क्या होता, वन प्लस टू ये भी थ्री होता, तो इसे भी हम एक एक्सप्रेशन कह सकते हैं। तो ऐसी चीज़ जिसका कोई वैल्यू निकल के आया हमारे पास, उसको हम एक एक्सप्रेशन कह सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर तुम यहाँ पर देख सकते हो नम नाम का एक वेरिएबल है और यहाँ पर हमने मॉड्यूलस ऑपरेटर लगाया, उसके बाद फिर आई लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका भी कोई एक वैल्यू आने वाला है, तो ये एक एक्सप्रेशन हो गया मेरा। यहाँ पर मैंने बस एक सिंपल सा एक प्रोग्राम बनाकर रखा हुआ है प्राइम नंबर फाइंड करने के लिए कि ये हम यहाँ पर कुछ एक नंबर एंटर करें और ये हमें बता के दे कि वो नंबर जो है वो प्राइम है या नहीं। तो अब हम बात करते हैं स्टेटमेंट्स के बारे में। तो स्टेटमेंट क्या होते हैं, यहाँ पर तुम्हें कोई भी एक लाइन दिख जाए जो कि ये काम करवा रहा है, जैसे कि ये, ये क्या हो रहा है, ये एक फंक्शन को कॉल कर रहा है, ठीक है, तो ये एक स्टेटमेंट हो गया। फिर बाद में यहाँ पर मैं अब क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं अपने इस वेरिएबल में कुछ स्टोर करवा रहा हूँ, ठीक है, कुछ इस वेरिएबल में असाइन कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी एक ये काम हो रहा है मेरा, ठीक है। तो ये भी एक मेरा एक ये एक स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। तो एक एक लाइन यहाँ पर हम मेरा एक जो है वो स्टेटमेंट है, तो इस तरह से ये एक मेरा स्टेटमेंट होता है। अब कमेंट्स क्या होते हैं, कमेंट्स मैंने तुम्हें बताया ऑलरेडी कि यहाँ पर से मैं हैश डाल के कुछ भी लिख दूँ तो वो एक मेरा सिंगल लाइन कमेंट हो गया, या फिर अगर मुझे मल्टी लाइन कमेंट्स डालने हैं तो यहाँ पर मैं ट्रिपल कोट्स यूज़ कर लूँगा और उसके बाद में कुछ भी लिख देता हूँ मैं, ठीक है। ये मेरा एक कमेंट हो गया, ठीक है।
तो इस तरह से एक मल्टी लाइन कमेंट मैं यूज़ डाल सकता हूँ यहाँ पर। तो कमेंट हम क्यों यूज़ करते हैं? अपने प्रोग्राम को और ज़्यादा क्लासीफाई करने के लिए, ठीक है, ताकि नीटनेस बनी रहे और किस जगह पे हम क्या कर रहे हैं वो भी हम यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक मैं फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया कि डिफाइनिंग अ फंक्शन, यानी कि यहाँ से लेकर अभी नीचे जो मेरा प्रोग्राम है वो एक फंक्शन को डिफाइन कर रहा है। फिर यहाँ पर मैंने क्या लिखा हुआ है कि taking input for a number, ठीक है। तो ये जो मेरा काम क्या कर रहा है, ये एक इनपुट ले रहा है, ठीक है। फिर चेकिंग, यानी कि ये चेक कर रहा है कि वो नंबर जो है वो प्राइम है या नहीं, ठीक है। तो ये एक काम हो रहा है मेरे पास, ठीक है। तो इस तरह से मैं कमेंट्स का यूज़ कर सकता हूँ ताकि मैं अपने प्रोग्राम को और अच्छा बना सकूँ। कोई मेरा प्रोग्राम जो है वो पढ़े तो उसे समझ में आ जाए कि अब इस जगह पे क्या हो रहा है, उस जगह पे क्या हो रहा है, उसे ज़्यादा सोचना ना पड़े, ठीक है। और मुझे कभी अपने प्रोग्राम में चेंजेस करने पड़े तो किस सेक्शन में मुझे चेंज करने हैं तो मुझे ये भी पता रहा है, ठीक है। और अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि फंक्शन क्या होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि अगर मैं तुम्हें इसे पहले रन करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसे रन किया, यहाँ से मेरा आउटपुट जो है वो शुरू हो रहा है, ठीक है। ये कह रहा है हाँ भाई साहब कैसे हो, सब बढ़िया। और उसके बाद फिर एंटर अ नंबर, यहाँ पर एक एंटर नंबर में मेरे से एक नंबर मांग रहा है, मैंने यहाँ सेवन डाल दिया, ठीक है। तो इसने मुझे बता दिया प्राइम, और फिर ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक का टेक्स्ट था ये इसने फिर से मुझे लिख के दे दिया, हाँ भाई साहब कैसे हो, सब बढ़िया, ठीक है। तो ये मेरा प्रोग्राम इस तरह से काम कर रहा है। तो मैं ये थोड़ा ये लाइन जो है ये चीज़ थोड़ी अजीब लग रही होगी, इसको डालने का भी मेरा एक पर्पस है, मैं तुम्हें कुछ समझाना चाहता हूँ इसलिए मैंने इसे डाला है। तो ये इस तरह से मेरा एक जो है वो प्रोग्राम काम कर रहा है, वो मुझे बता रहा है कि एक नंबर जो है मैंने डाला वो प्रोग्राम वो प्राइम है या नहीं, वो मेरे को बता रहा है, ठीक है। तो अब मैं तुम्हें क्या बताना चाहता हूँ यहाँ पर कि फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो जैसे कि मेरे पास ये पूरा एक प्रोग्राम है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि मैंने यहाँ पर रन किया, यहाँ पर मैंने सिक्स डाल दिया, तो यहाँ पर ये एक, एक काम को वो दो बार कर रहा है। कौन सा काम, यहाँ पर इस लाइन को, यहाँ पर ये इन तीनों लाइनों को और यहाँ पर इन तीनों लाइनों को यहाँ पर ये दो बार प्रिंट कर रहा है, ठीक है। ये एक ऊपर में प्रिंट कर रहा है, ये एक नीचे प्रिंट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये मैंने अपने प्रोग्राम में कहाँ करवाया है, कहाँ करवाया मैंने ये, ये कब कर रहा है, नंबर मांगने से पहले, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ये नंबर मांग रहा है, इससे पहले यहाँ पर ये हो रहा है, ठीक है। इस फंक्शन को कॉल किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता था इससे पहले कि यहाँ पर मैं इन ये तीनों जो लाइन है, ठीक है, यहाँ पर प्रिंट ये करो, प्रिंट वो करो, प्रिंट ये करो, ठीक है, इन तीनों अलग-अलग लाइनों को मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। तुम यहाँ पर इस फंक्शन को कॉल किया जा रहा है यहाँ पर। <clears throat> तो इस प्रोग्राम में मैं क्या कर रहा हूँ कि इस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये फंक्शन कॉल क्या है तुम्हें नहीं समझ आ रहा होगा, कोई बात नहीं, मैं इसे क्या करता हूँ कमेंट आउट कर देता हूँ।
यहाँ पर मैं इसे कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसे कमेंट कर दिया। अभी और कहीं है क्या ये, यहाँ पर इसे भी मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। यहाँ मैंने कमेंट आउट कर दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अगर मैं अब इसे रन करके देखूँ तो मेरे पास वो टेक्स्ट नहीं आएगा, ठीक है। डायरेक्ट ये मुझे पूछ रहा है कि एंटर अ नंबर, यानी नंबर एंटर करो, मैंने नाइन डाल दिया। ये मुझे बता रहा है कि ये कंपोजिट नंबर है। तो मेरे को यहाँ पर एक उस यहाँ पर वो चीज़ें मैंने हटा दी यहाँ पर, तो वो चीज़ अगर मेरे को डालनी है तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ उसे। क्या करना है, सिंपली मैंने यहाँ पर से इसे कॉपी किया, ठीक है, और मैंने जहाँ पर भी फंक्शन वन को कॉल किया था, अभी तुम्हें समझ नहीं हो रहा कि फंक्शन, ये फंक्शन होता क्या है, मैंने ये कॉल करना क्या होता है, कोई बात नहीं, तुम बस देखते जाओ। यहाँ पर मैंने इन चीज़ों को डाल दिया। यहाँ पर ये थोड़ा अलाइनमेंट सही कर लेता हूँ मैं, इसे इंडेंटेशन कहते हैं, मैं अभी बताने वाला हूँ। बस फंक्शन के बाद तुम्हें मैं इंडेंटेशन और ब्लॉक्स के बारे में ही बताने वाला हूँ। तो पहले फंक्शंस निपटा लेते हैं, और यहाँ पर भी मैं इनको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो लाइन है, ये तीनों लाइन, इन्हें मैं कॉपी करता हूँ ताकि मुझे इस बार अलाइनमेंट सही करने की ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ पर मैंने ये पेस्ट कर लिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसे रन करता हूँ, यहाँ पर देखो ये वापस पहले जैसा हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं एट कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या हो रहा है, ये तीन लाइन फिर से आ गए, ये तीन लाइन फिर से आ गए। तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कि मैंने यहाँ पर ये जो तीन लाइन है ये मैंने दो बार लिखा, ठीक है। तो क्या होता कि अगर मेरे को ये दो बार ना लिखना पड़ता, मेरे को ये काम, ये जो ये पूरा एक काम है, ये पूरा एक सेट ऑफ काम है, ठीक है। यहाँ पर मैं कुछ और भी काम करा सकता हूँ। मान लेते हैं कि कोई एक वेरिएबल ले लेता हूँ मैं, इसमें कुछ ये कर देता हूँ, कुछ असाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये पूरा एक काम है और यही ये सेम टू सेम काम मैंने यहाँ पर भी किया होता, ठीक है। तो ये पूरा एक सेट ऑफ काम है, ठीक है। इसको मैं मल्टीपल टाइम्स करवा रहा हूँ अपने प्रोग्राम में, ठीक है। तो यहाँ पर तो तुम्हें बस दिख रहा है कि मैं दो बार करवा रहा हूँ, लेकिन क्या होगा कि अगर मेरा प्रोग्राम बहुत लंबा हो और उसे मैं पाँच छः बार कराऊँ या बीस बार करवाऊँ, ठीक है, तो क्या होगा कि यहाँ पर ये मल्टीपल लाइन्स ऑफ कोड मुझे बार बार लिखने होंगे, ठीक है। तो ये मुझे बार बार करना होगा। तो ये मैं नहीं चाहता मैं करना बार बार, मैं क्यों चाहूँ, क्योंकि ये एक ही कोड है, ये एक ही सेट ऑफ कोड है, तो ये इसे मैं एक फंक्शन में डिफाइन कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इस चीज़ को एक फंक्शन को मैं डिफाइन कर देता हूँ और उसके बाद हर बार मैं क्या करूँगा कि उस फंक्शन को कॉल करूँगा, ठीक है। तो जब जब मैं उस फंक्शन को कॉल करूँगा तो वो सेट ऑफ कोड जो है वो मेरे पास आ जाएंगे, ठीक है। तो अब क्या करता हूँ मैं इन्हें, मैं यहाँ पर इसे हटा देता हूँ, यहाँ से ऊपर भी है, यहाँ पर मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं कमेंट आउट को हटा देता हूँ, ठीक है। और नीचे भी ये जो मैंने ये कमेंट आउट किया हुआ है इसे मैं हटा देता हूँ। तो ये हम यहाँ मैं क्या कर रहा हूँ, फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर भी मैं फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ। फंक्शन को कैसे कॉल करते हैं मैंने तुम्हें बताया था प्रिंट का एग्जांपल देके कि पहले यहाँ पर फंक्शन का नाम होता है और उसके बाद पैरेंथेसिस लगाया होता है, और यहाँ पर तुम चाहो तो कोई आर्ग्यूमेंट डाल सकते हो। तो वो तुम कब डालोगे उसका भी अलग एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, वो मैं बाद में तुम्हें बताऊंगा जब तुम फंक्शंस पढ़ रहे होगे। यहाँ ऊपर देखते हैं, यहाँ पर भी वो सेम चीज़ है और यहाँ पर ये फंक्शन का, ठीक है।
तो यहाँ पर मैंने एक फ़ंक्शन डिफाइन किया हुआ है। फ़ंक्शन दो तरह के होते हैं, एक यूज़र डिफाइंड फ़ंक्शन और एक होता है प्री डिफाइंड फ़ंक्शन। तो यूज़र डिफाइंड जैसे जो कि हम डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये फंक वन नाम का Python में ऑफिशियली कोई एक फ़ंक्शन है नहीं, ये फ़ंक्शन हम डिफाइन कर रहे हैं। हम इसमें कह रहे हैं कि अगर तुम्हें कॉल किया जाए तो तुम ये सारे काम करके दो, ठीक है। और प्री डिफाइंड फ़ंक्शन क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर तुम देख सकते हो ये इंट फ़ंक्शन है, ठीक है। ये क्या करता है कि इसके अंदर कुछ भी डालो तो वो उसे इंट बना के देता है। फिर इनपुट फ़ंक्शन है, ये क्या करता है कि ये इस चीज़ का प्रॉम्प्ट करके कोई एक इनपुट लेता है, ठीक है। और क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर तुम देख सकते हो प्रिंट फ़ंक्शन, जो कुछ भी इसके अंदर डालो वो उसे सिंपली प्रिंट करके देता है तुम्हें, ठीक है। तो ये सारे फ़ंक्शंस है, ये Python खुद ब खुद कर लेता है, ठीक है। तो ये होते हैं, ये होते हैं प्री डिफाइंड फ़ंक्शंस। और हम जो यहाँ पर इस तरह से डिफाइन करते हैं, तुम्हें किस तरह से डिफाइन करना है ये भी सीखने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि ये होता क्या है। तो इस तरह से जो मैं डिफाइन कर रहा हूँ वो है यूज़र डिफाइंड फ़ंक्शन, जो कि यूज़र डिफाइन कर रहा है, यानी मैं डिफाइन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं, मैंने कुछ सेट ऑफ कोड्स लिख दिए, ठीक है, और इसे एक फंक्शन में डाल दिया, यानी कि इस फंक्शन को अब जब भी कॉल किया जाए तो ये सारे काम ये करके दे, ठीक है। तो शुरू से ये मेरा काम कैसे कर रहा है ये प्रोग्राम, अब मैं इसका फ्लो बताता हूँ तुम्हें। शुरू हो रहा है, यहाँ पर इसने देख लिया कि एक फंक्शन को डिफाइन किया हुआ है, कुछ काम करना नहीं है इसे, बस बस एक फंक्शन में इसने इस चीज़ को डाल के रख दिया। अब जब भी इसे कॉल किया जाएगा तब इसका काम पड़ेगा, ठीक है। तो इसने इसे को रीड करके छोड़ दिया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे फंक्शन वन को कॉल किया गया, अच्छा ठीक है, तो फंक्शन वन को कॉल किया तो अब ये इस काम को निपटा लेगा, ठीक है। तो ये तीनों कोड को, ये तीनों लाइंस ऑफ कोड को ये एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो पहले ये प्रिंट होगा, फिर ये प्रिंट होगा, फिर ये प्रिंट होगा, या फिर इसमें अगर और भी कुछ लिखा होता प्रिंट के अलावा तो, या फिर मान लेते किसी वेरिएबल में किसी नंबर को असाइन किया होता तो वो चीज़ चल जाता हमारा यहाँ पर, ठीक है। तो खैर वो बाहर के लिए काम नहीं, काम में नहीं आता, लोकल स्कोप ग्लोबल स्कोप वो एक अलग चीज़ है, उसे भी हम बाद में कवर करेंगे, ज़्यादा कन्फ्यूजन होने की अभी तुम्हें ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर क्या होगा कि ये सारे कोड जो हैं वो चल जाएंगे, ठीक है, जब भी इस फंक्शन को कॉल किया जाएगा। तो यहाँ पर ये फंक्शन को कॉल किया जा रहा है, ये कोड चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मेरा एक नम नाम का वेरिएबल है, इसमें हम कुछ असाइन कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद एक ये प्रोसेस है, ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, ये अभी तुम्हें समझने की ज़रूरत नहीं है, आगे समझोगे, समझ जाओगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं, तो इस तरह से ये मेरे को चेक करके बताएगा कि वो प्राइम है। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो ये प्राइम प्रिंट करेगा, नहीं तो ये कंपोजिट प्रिंट करेगा, ठीक है। तुम्हें नहीं समझ आ रहा होगा, if, if else अभी तुमने पढ़ा नहीं है, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं, आगे फिर से फंक्शन को कॉल किया जा रहा है तो फिर से ये जो काम है वो ये करके देगा, ठीक है। तो इस तरह से मेरा प्रोग्राम जो है वो पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो रहा है। तो ये था फंक्शन। अब हमें देखना है ब्लॉक्स और इंडेंटेशंस क्या होते हैं, ठीक है। तो ब्लॉक्स क्या होता है? ब्लॉक एक ऐसे ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स होते हैं जो कि किसी एक स्टेटमेंट का पार्ट हो, ठीक है।
अब इस चीज़ को ध्यान से समझो, जैसा कि मेरे पास यहाँ पर एक स्टेटमेंट है डेफ फंक वन, ठीक है। तो इसके नीचे जो कुछ भी लिखा हुआ है वो इस स्टेटमेंट का पार्ट है, यानी कि ये जो ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स है वो इस स्टेटमेंट का पार्ट है, ठीक है। तो ये जो है ये हमारा एक ब्लॉक हो गया, ठीक है, ये एक फंक्शन का हमारा एक ब्लॉक हो गया। अब इंडेंटेशन क्या होता है, यहाँ पर तुम देख सकते हो कि यहाँ पर फंक वन में तीन चीज़ें डिफाइन की हुई हैं और तीनों के पहले यहाँ पर थोड़ी सी स्पेसेस लगी हुई हैं, ठीक है। इन्हें हम कहते हैं इंडेंटेशन। या तो तुम इसे टैब से लगा लो या तो कुछ स्पेसेस दे दो और वो अलाइन होनी चाहिए, ठीक है। तो इसे ही हम कहते हैं इंडेंटेशन। अगर मैं इसे बाहर कर दूँ, ठीक है, तो अगर मैं इसे यहाँ पर बाहर कर दूँ, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर इसे इस इंडेंटेशन से बाहर कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ कि अब ये जो चीज़ें हैं ये इस फंक वन के अंदर आ रही हैं और ये जो यहाँ पर ये प्रिंट सब बढ़िया, ये जो है ये इसके अंदर नहीं आ रही है, यानी कि अब मेरा जो फंक्शन है वो बस इतना ही रह गया है। अब इसके नीचे जो कुछ भी है वो अलग अलाइनमेंट में है, यानी कि इंडेंटेशन उसका अलग हो गया, तो ये इस फंक्शन के ब्लॉक पे नहीं आ रही है, ठीक है। तो अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो तुम यहाँ पर इसे दिखा सकता हूँ मैं तुम्हें। तो यहाँ पर तुम, तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है कि सबसे पहले सब बढ़िया प्रिंट हो रहा है, ठीक है, जबकि यहाँ पर इसे क्या प्रिंट होना चाहिए, हेलो भाई साहब कैसे हो, सब बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है कि प्रोग्राम जब शुरू हो रहा है तो फंक्शन डिफाइन हो रहा है, यहाँ तक फंक्शन डिफाइन, यहाँ तक फंक्शन डिफाइन हो गया और उसके बाद जो है यहाँ पर ये लाइन मेरा चल जा रहा है, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि ये एक स्टेटमेंट है तो ये स्टेटमेंट चल जा रहा है। तो इंडेंटेशन हमें इस तरह से हेल्प करती है ब्लॉक बनाने में। अगर हम इस प्रोग्राम में और देखें कि कहाँ पर इंडेंटेशन है, तो अगर हम नीचे आएँ तो सबसे पहले ये हमारा if statement है, यहाँ पर एक इसका अलग इंडेंटेशन है, फिर हमारा एल्स स्टेटमेंट है, इसका अलग स्टेटमेंट है, इसका अलग इंडेंटेशन है। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं इफ का ब्लॉक अलग है, एल्स का ब्लॉक अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें जो है ये एल्स के अंदर है और यहाँ पर ये जो ये चीज़ है वो इफ़ के अंदर है। और यह मुझे कैसे पता चल रहा है, इस इंडेंटेशन की मदद से पता चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर भी अगर हम देखें तो यहाँ पर एक ये, ये जो कुछ भी है ये एक लूप है। खैर तुम्हें अब इतना डीप में नहीं पढ़ाना चाहता, तुम्हें कंफ्यूज नहीं करना चाहता, आगे मैं सब सब कुछ तुम्हें बहुत अच्छे से बताने वाला हूँ। अब तक मैंने तुम्हें जो कुछ भी बताया वो तुम्हें बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा। अब हमारे पास है Variables एंड Assignment का टॉपिक। वेरिएबल क्या होता है, अभी तक मैंने तुम्हें बहुत बोला है वेरिएबल वेरिएबल वेरिएबल, लेकिन ये वेरिएबल होता क्या है तुम्हें पता होगा वेरिएबल क्या होता है, लेकिन फिर भी इसको डिफाइन कैसे करेंगे। तो देखो, अगर हम बात करें सी प्लस प्लस या फिर सी की, और वहीं अगर हम उसके अपोजिट में बात करें Python की, तो यहाँ पर Variables का थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट होता है। अगर हम बात करें सी प्लस प्लस या फिर सी की, तो उसमें वेरिएबल को स्टोर करने की टेक्निक को यूज़ किया जाता है। वहीं अगर हम बात करें Python की, तो उसमें वेरिएबल में रेफरेंस का जो टेक्निक है उसको यूज़ किया जाता है। अगर मैं तुम्हें सी और सी प्लस प्लस के लैंग्वेज में बताऊँ, उसके पर्सपेक्टिव से बताऊँ, तो किस तरह से मैं एक्सप्लेन करूँगा। अगर मैं, मुझे नहीं करना चाहिए, यहाँ पर मैं तुम्हें पाइथन पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर तुम्हें सी और सी प्लस प्लस के रेफरेंस में तुम्हें बता रहा हूँ, लेकिन मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि तुम्हें अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो सिंपली हम बात करते हैं, अगर मेरे पास एक पेन ड्राइव है और उसमें मैंने एक गाना स्टोर करके रखा हुआ है, ठीक है, तो मेरा जो पेन ड्राइव है वो क्या कर रहा है, वो एक कंटेनर हो गया सिर्फ उस गाने के लिए, ठीक है। तो उस पेन ड्राइव के अंदर मैंने उस गाने को स्टोर करके रखा हुआ है। तो ये जो मेरे पास जो पेन ड्राइव है, ठीक है, तो ये जो पेन ड्राइव है इसे मैं एक वेरिएबल का नाम दे सकता हूँ और दे सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर कुछ वैसा होता नहीं है, मैं तुम्हें यहाँ पर सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। तो ये जो पेन ड्राइव है वो मेरे वेरिएबल की तरह एक्ट कर सकता है और उसके अंदर जो वैल्यू मैंने स्टोर करके रखी हुई है, वो जो गाना है उसे मैं वैल्यू की तरह समझ सकता हूँ, ठीक है। तो ये काम होता है वेरिएबल और वैल्यूज़ का, ठीक है। तो वेरिएबल जो है वो वैल्यू को स्टोर करके रखती है। और यहाँ पर मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टोर करना और रेफर करना अलग-अलग है, तो मैं अच्छे से बताऊँगा मैं, ठीक है। लेकिन अभी नहीं, ये मैं तुम्हें तब बताऊँगा जब हम लिस्ट पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो, तो फिलहाल के लिए तुम बस ये समझ के रख लो कि अगर हम किसी वेरिएबल में कुछ असाइन कर रहे हैं तो वो वेरिएबल जो है वो उस चीज़ को रेफर कर रहा है, ठीक है, वो उस मेमोरी एड्रेस को रेफर कर रहा है, ना कि स्टोर कर रहा है। बस तुम्हें इसे इतना ध्यान में रखना है। अगर तुम्हें नहीं, नहीं भी रखते हो इस चीज़ को ध्यान में, अगर तुम इसे सी और सी प्लस प्लस की तरह ये समझ के रखते हो कि उस चीज़ को वो स्टोर कर ले रहा है, यानी कि अगर मैं ए इक्वल्स टू वन दे रहा हूँ और ये ए जो है वो वन को अपने अंदर स्टोर करके रख ले रहा है, तो भी तुम अभी इतना कर सकते हो, कोई बात नहीं, अभी तुम्हें डिफिकल्टी नहीं आएंगी। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि इस तरह से होता नहीं है, ठीक है। अब ये किस तरह से होता है ये मैं तुम्हें तब बताऊंगा जब हम लिस्ट पढ़ रहे होंगे, उस टाइम मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। और हम वेरिएबल को किन किन तरह से असाइन कर सकते हैं।
तो अभी हम देखने वाले हैं कि वेरिएबल कैसे कैसे असाइन कर सकते हैं हम। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक नई फाइल बना लेता हूँ। यहाँ पर मैंने एक नई फाइल बना ली वेरिएबल असाइन करने के लिए, तो यहाँ पर मैं तुम्हें वो समझाने वाला हूँ। तो सिंपली अभी तक तुमने पढ़ा है कि कोई भी एक लेटर डाल दो या फिर वेरिएबल कैसे असाइन करते हैं, वेरिएबल का नाम क्या रखना है, ये रूल मैंने तुम्हें अभी तक बताया हुआ है, ठीक है। कौन कौन से रूल्स थे, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर मैं यहाँ पर मैंने क्या किया कि एक वेरिएबल नाम बना लिया एच नाम का और उसमें कुछ एक वैल्यू असाइन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर वेरिएबल का जो नाम है उसके कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है। क्या क्या रूल्स होते हैं, पहला, वो स्टार्ट किसी डिजिट से नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक वेरिएबल नहीं बना मेरा, ठीक है। और अगर तुम्हें यहाँ पर मल्टीपल अगर लेटर्स हैं और डिजिट को मैं हटाता हूँ, तो अभी ये मेरा एक वेरिएबल है, ठीक है, और वेरिएबल का नाम है। और अगर मैं यहाँ पर बीच में कोई एक स्पेशल सिंबल यूज़ करता हूँ, जैसे ये यूज़ कर दिया, ठीक है, ये मेरा एक वेरिएबल नहीं बना।
ये कर दिया, ये मेरा एक वेरिएबल नहीं बना, मैं कुछ भी करता हूँ ये मेरा एक वेरिएबल नहीं बनता है। लेकिन वहीं अगर मैं यहाँ पर अगर सिर्फ अंडरस्कोर डालूँ तो मेरा ये एक वेरिएबल बन जाता है, यानी कि अंडरस्कोर मैं डाल सकता हूँ। और यही अंडरस्कोर अगर मैं शुरू में डालूँ तो भी ये बन जाएगा, ठीक है, तो भी एक वेरिएबल बन चुका है। यहाँ पर अगर मैं इसे प्रिंट करके देखूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर एक प्रिंट कर देता हूँ, ये मैंने लिया इसे, यहाँ पर मैंने इसे कॉपी कर दिया और ये मैंने इसे यहाँ पर, तो क्या ये रन होगा? मैं इसे रन करके देखता हूँ। हाँ, ये रन हो गया, यहाँ पर ये मेरे पास आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से मैं एक वेरिएबल बना सकता हूँ। क्या और कोई रूल है? आ, हाँ, एक और रूल है, यहाँ दो और रूल है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसे स्पेस डाल दूँ यहाँ पर, तो ये मेरा एक वेरिएबल नहीं बना, इसे मैं हटा देता हूँ यहाँ पर, तो ये एक वेरिएबल नहीं बना, यानी कि एक वर्ड होना चाहिए हमारा एक वेरिएबल, ठीक है। और दूसरा क्या है कि यहाँ पर मैं कोई एक कीवर्ड नहीं यूज़ कर सकता हूँ। कीवर्ड कौन कौन से, जो कि रिजर्व वर्ड होते हैं Python में, जैसे कि फॉर, if, else, यानी कि अगर मैं इफ़ को यहाँ पर डाल के देखूँ, ठीक है, इफ़ डाल दिया मैंने, और यहाँ पर अगर मैं प्रिंट करूँ, प्रिंट करवाना चाहूँ, यहाँ पर मैं इफ़ नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूँ, उसमें कुछ वैल्यू डाल रहा हूँ, अगर मैं प्रिंट करना चाहूँ तो क्या आ रहा है, यहाँ, यहाँ पर ये मुझे एक इनवैलिड सिंटेक्स बता रहा है, ठीक है। तो इस तरह से मैं एक वेरिएबल को बना सकता हूँ। और, और अलग-अलग तरीके होते हैं वेरिएबल बनाने के, जैसे कि मैंने यहाँ पर ए is equal to zero डाल दिया, ठीक है, ये एक सिंपल तरीका है। तो अब और कौन-कौन से तरीके होते हैं, सबसे पहले मैं तुम्हें बताता हूँ मल्टीपल Assignment का जो तरीका है वो बताता हूँ। अगर यहाँ पर तुम्हारे पास सिर्फ एक ही जगह मल्टीपल Variables हैं और उनमें तुम्हें सेम चीज़ें स्टोर करनी है शुरू में, तो यहाँ पर तुम इस तरह से डाल सकते हो a is equals to b is equals to c, ठीक है। यानी कि क्या हो रहा है कि ए में हम बी में सी में तीनों में हम ज़ीरो असाइन कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर तुम प्रिंट कर दो, कुछ भी प्रिंट कर दो, यहाँ पर तुम ए कर दो, ठीक है, यहाँ करो, ये ज़ीरो आ गया। यहीं पर तुम बी प्रिंट कर दो, उसी के नीचे तुम सी प्रिंट कर दो, ठीक है, क्या आता है, ज़ीरो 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 आ जाएगा। रन करके देखते हैं, आ गया ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो इस तरह से मल्टीपल असाइनमेंट्स का जो कॉन्सेप्ट है वो काम करता है। इस तरह से हम मल्टीपल Variables में एक चीज़ असाइन कर सकते हैं। और फिर ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पर ए इक्वल्स टू बी हमेशा रहेगा, यहाँ पर हम चाहें तो नीचे चेंज कर सकते हैं। बी मैंने नाइन डाल दिया, ठीक है, और अभी अगर मैं प्रिंट करना चाहूँ, प्रिंट पहले मैं ए कर देता हूँ, उसके बाद फिर बी कर देता हूँ, यहाँ पैरेंथेसिस छूट रहा है, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ ये करूँ तो यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, ए में क्या है ज़ीरो और बी में हमने क्या कर दिया नाइन कर दिया, ठीक है। तो ज़ीरो और ज़ीरो स्पेस नाइन ये प्रिंट हो रहा है हमारा, ठीक है। यहाँ पर ये जो कॉमा है, ठीक है, ये हमारा एक सेपरेटर है, ये अलग आर्ग्यूमेंट है, ये अलग आर्ग्यूमेंट है, ये हमारा जो कॉमा है वो सेपरेटर का काम कर रहा है, यानी कि ए प्रिंट होगा, ठीक है, और उसके बाद एक सेपरेटर प्रिंट होगा, ठीक है, और उसके बाद बी प्रिंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख रहे हो, तुम सोच रहे हो यहाँ पर कि यहाँ पर ये जो सेपरेटर हम यूज़ कर रहे हैं वो तो कॉमा है, तो यहाँ पर ये स्पेस कैसे आ रहा है, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है, ठीक है। मैंने अभी तुम्हें क्या बताया था, प्रिंट के अंदर हम एंड डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एंड डाल दिया, ठीक है। एंड में बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, बैक स्लैश एन ये होता है। लेकिन इसके साथ एक और चीज़ भी होती है, क्या होता है, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर सेप लिखूँ, ठीक है, सेप is equals to ये डालूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर एक स्पेस डाल दूँ, फिर क्या होता है, क्या कोई चेंज आएगा? यहाँ पर देखो आउटपुट में क्या है, जीरो नाइन, क्या मैं इसे अब रन करता हूँ, ठीक है, क्या कोई चेंज आया? कोई चेंज नहीं आया, क्योंकि यहाँ पर मैंने वो चीज़ें डाली है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट इसमें रहती ही हैं, ठीक है। एंड में बैक स्लैश एन इसमें रहता ही है प्रिंट स्टेटमेंट में, और सेप यानी सेपरेटर में ये जो स्पेस है वो रहता ही है, यानी कि यहाँ पर ये जो कॉमा है इसके जगह पे ये क्या आ रहा है, स्पेस आ रहा है। तो स्पेस ऑलरेडी ये चीज़ हमारे पास ऑलरेडी प्रिंट स्टेटमेंट में है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसे इस चीज़ को यहाँ पर चेंज करके इक्वल टू कर दूँ, ठीक है, तो क्या आएगा, यहाँ पर जीरो इक्वल टू नाइन ये लिखा हुआ आएगा मेरे पास। मैं इसे रन करके दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, जीरो इक्वल टू नाइन। तो यहाँ पर ये zero equal to nine print होकर आ रहा है। यहाँ पर ए कॉमा बी है, तो यहाँ पर ये zero equal to nine print होकर आ रहा है। अब हम अगर मल्टीपल Variables में मल्टीपल वैल्यूज़ को असाइन करना चाहें तो हम क्या करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक ही लाइन में, जैसे कि मैंने यहाँ पर मान लेते कि मैंने ए में वन स्टोर कर दिया, यहाँ मैं स्टोर बोल रहा हूँ सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए, तुम समझ लो कि मैंने असाइन बोला है, और C is equals to three, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ए में वन असाइन किया, बी में टू असाइन किया, सी में थ्री असाइन किया, ठीक है। ये चीज़ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। तो क्या मैं इसे एक लाइन में कर सकता हूँ इस पूरे काम को? हाँ मैं कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ मैं ये दिखाता हूँ अभी तुम्हें। A comma B comma C, ठीक है, equals to one comma two comma three, ठीक है। तो ये मैंने एक लाइन में ही क्या कर दिया कि अब ए में वन जाएगा, बी में टू जाएगा, सी में थ्री जाएगा। अगर मैं प्रिंट करवाऊँ तुम देख सकते हो यहाँ पर A comma B comma C, ठीक है। यहाँ पर मैं प्रिंट करवाऊँ तो आएगा वन टू थ्री, यहाँ पर तुम देख सकते हो आ गया वन टू थ्री। तो इस तरह से मेरा ये जो मल्टीपल Assignment है ये हो रहा है, ठीक है। यानी ए में वन जा रहा है, बी में टू जा रहा है, सी में थ्री जा रहा है। और क्या होगा अगर मैं यहाँ पर इसके नीचे ये लिख दूँ कि मेरे को ए is equals to, यहाँ पर मैं अगर ये लिख दूँ A comma B is equals to, तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा चेंज किया, ठीक है। यहाँ पर पहले मैंने ये चीज़ तो असाइन किया हुआ है, उसके बाद फिर मैं ये भी कर रहा हूँ, और उसके बाद मान लेते कि मैं यहाँ पर सिर्फ मेरे को मैंने यहाँ पर सी में तो कुछ चेंज किया हुआ है नहीं, तो मैं सी को हटा दे रहा हूँ यहाँ से, मैं यहाँ पर सिर्फ ए और बी को प्रिंट करवाना चाह रहा हूँ। तो इसमें क्या हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर तुम ध्यान से देख सकते हो ए में वन जा रहा है, बी में टू जा रहा है, सी में थ्री जा रहा है। और यहाँ पर क्या हो रहा है, ए में सिक्स जा रहा है, ठीक है। उसी तरह से बी में क्या जा रहा है, ए प्लस वन, यानी सिक्स प्लस वन क्या हो गया, सेवन हो गया, ठीक है। तो मैं भी सोच रहा हूँ कि यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या ये सेवन होगा? ज़रा इसे मैं रन करके देखता हूँ। नहीं, यहाँ पर ये सेवन नहीं हुआ, यहाँ पर ये सिक्स तो प्रिंट हो रहा है, यानी कि ए तो प्रिंट हो रहा है, लेकिन ये सेवन की जगह मुझे टू प्रिंट करके दे रहा है, ठीक है। यानी कि बी प्रिंट करने के जगह पे इसने मुझे क्या प्रिंट करके दिखा, इसने मुझे क्या प्रिंट करके दिया, ए प्लस वन, जो कि क्या होना चाहिए, सिक्स प्लस वन यानी कि सेवन होना चाहिए, लेकिन ये मुझे क्या प्रिंट करके दे रहा है, टू प्रिंट करके दे रहा है। तो ये कहाँ से हो रहा है, ये यहाँ से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बी है, बी में हम क्या कर रहे हैं, ए प्लस वन इस वैल्यू को असाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो ए को ये यहाँ से नहीं उठा रहा है, ए में यहाँ पर ये जो सिक्स गया इसको यहाँ से ये नहीं उठा रहा है, इसको ये यहाँ से उठा रहा है। ए में जो वन ऊपर में स्टोर कर रहे हैं हम लोग, तो ए में यहाँ पर वन चला गया, ठीक है। अब वन प्लस वन यहाँ पर ये टू हो गया, तो इस तरह से ये बी में टू असाइन करके दे रहा है, ठीक है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि यहाँ पर मैंने ए को सिक्स मैंने यहाँ पर दे चुका हूँ, तो फिर ये बी जो हमारा है वो ए की वैल्यू को यहाँ से क्यों उठा रहा है? क्योंकि ये जो पूरी लाइन है वो एक साथ एग्जीक्यूट हो रही है, ठीक है। तो इसलिए ये काम हो रहा है, यानी कि इसके पहले जो कुछ भी था वो तो एग्जीक्यूट हो चुका है, लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब इसके बाद जो है वो ये लाइन एग्जीक्यूट हो रही है और ये लाइन एक बार में एग्जीक्यूट हो रही है, यानी कि एक ही बार में हो रहा है कि ए में सिक्स जा रहा है और बी में ए प्लस वन जा रहा है। तो इस तरह से ये अब तक की वैल्यूज़ को यहाँ तक मान के चलेगा और उसके बाद ये काम करेगा, ठीक है। तो ये काम हो रहा है, तो ये कन्फ्यूजन तुम्हें ना हो, इस पे क्वेश्चंस आते हैं कभी-कभी, तो ये मैंने तुम्हें बता दिया।
अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम वेरिएबल के वैल्यूज़ को स्वैप कैसे करते हैं, यानी कि इंटरचेंज कैसे करते हैं, यानी ए की वैल्यू जो है वो मुझे बी में डालनी है और बी की जो वैल्यू है वो ए में डालनी है, ठीक है। तो वो कैसे होगा, सिंपल है। यहाँ पर मैं ये लिख सकता हूँ, जैसे कि मैं अगर मैं यहाँ पर सिंपल प्रिंट कराऊँ, ए में यहाँ पर पहले ऑलरेडी क्या है वन है, बी में टू है, अगर मैं इसे रन कराऊँ तो यहाँ पर वन स्पेस टू ये मेरा आउटपुट स्क्रीन में आ गया। लेकिन अगर मैं यहाँ पर ये करूँ ए कॉमा, तो इससे क्या हो रहा है कि ए में बी असाइन हो रहा है और बी में ए असाइन हो रहा है। अब अगर मैं इसे रन करके देखूँ तो यहाँ पर ये मेरा टू स्पेस वन ये आउटपुट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये तुम देख सकते हो। तो इस तरह से मैं स्वैप कर सकता हूँ। स्वैप करने के और भी तरीके हैं, जैसे कि मैं एक अलग वेरिएबल बना सकता हूँ। जैसे कि अगर मैं एक न्यू वेरिएबल लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने सी लिख दिया, ठीक है। अब सी में मैं क्या कर रहा हूँ, सी में मैं स्टोर कर रहा हूँ, मान लेते हैं कि मैंने बी को स्टोर कर दिया, ठीक है। यहाँ पर कभी-कभी क्वेश्चन आता है तुम्हारे पास कि तुम्हारे पास दो वेरिएबल है और उनकी वैल्यूज को स्वैप करो with the use of another variable, ठीक है। तो यहाँ पर वो मैं दिखा रहा हूँ वो कि वो तुम कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक सी वेरिएबल ले लिया, ठीक है, उसमें मैं वी बी की वैल्यू असाइन कर रहा हूँ, ठीक है। और अब मैं क्या कर रहा हूँ कि बी में मैं ए की वैल्यू असाइन कर रहा हूँ, फिर मैं क्या कर रहा हूँ, फिर मैं ए में जो है वो मुझे बी की वैल्यू असाइन करनी है, तो मैं यहाँ पर वो सी कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि बी में अभी ए आ चुका है, ठीक है, और बी को मैं ऑलरेडी सी में डाल चुका था। इस चीज़ को तुम ध्यान दो, ठीक है।
तो इस तरह से भी मैं असाइन कर सकता हूँ। तो अगर मैं इस स्टेटमेंट को कमेंट आउट कर दूँ तो भी यहाँ पर मेरा टू स्पेस वन यही प्रिंट होगा। देखो यहाँ पर तुम देख सकते हो। तो इस तरीके से भी तुम स्वैप कर सकते हो। और एक तीसरा तरीका भी है, वो है तुम्हारा कि तुम एडिशन और सब्ट्रैक्शन की हेल्प से तुम स्वैप करोगे तो वो तुम कैसे करोगे? अगर तुम वो कर सकते हो तो मुझे कमेंट में बताओ। अब देखो पाइथन जो हमारी लैंग्वेज है, उसमें ऐसा है कि हम किसी वेरिएबल को डिफाइन तब तक नहीं कर सकते जब तक हम उसमें कोई वैल्यू ना डाल दें, ठीक है? तो जैसे कि यहाँ पर मैं प्रिंट करवा रहा हूँ ए को और बी को, ठीक है? ठीक है? तो जैसे कि मैं इसे सिर्फ़ ए कर देता हूँ। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने यहाँ पर सिर्फ़ एक लाइन ऑफ़ कोड लिखा हुआ है। तो मैं इस चीज़ को प्रिंट करवा रहा हूँ, लेकिन मैंने ये को डिफाइन नहीं किया हुआ है। अगर मैं इसे प्रिंट करूँ तो यहाँ पर मेरे पास नेम एरर आएगा, ठीक है? यहाँ तुम एरर का नाम देख सकते हो, एरर के नाम भी होते हैं तो ये नेम एरर है। तो ये मेरे पास नेम एरर आएगा। तो ए नाम का मैंने कोई एक वेरिएबल डिफाइन नहीं किया है और ये मेरा तब तक डिफाइन नहीं होगा जब तक मैं ए में कोई वैल्यू ना डालूँ। तो उसके लिए मुझे ए में कुछ डालना पड़ेगा। ए में मैं या तो कोई स्ट्रिंग डाल सकता हूँ या तो कुछ भी डाल सकता हूँ, ठीक है? तो अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर ये मेरे पास आ जाता है, ठीक है? तो इस तरह से एक वेरिएबल बनता है, जबकि सी और सी प्लस प्लस की अगर तुम बात करो तो वहाँ पर क्या होता है कि तुम बिना वैल्यू को असाइन किए किसी एक वेरिएबल को बना सकते हो, किसी भी डेटा टाइप में। अब पाइथन में जो है वो हमारी Dynamic Typing यूज़ होती है, ठीक है? Dynamic Typing क्या होती है कि अगर हम एक कोड बना रहे हैं, ठीक है? तो उसमें कभी भी हम किसी भी वेरिएबल का डेटा टाइप भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर ए बनाया हुआ है, ठीक है? उसमें मैंने स्ट्रिंग स्टोर किया हुआ है। अब मैं यहाँ पर कुछ लाइन्स ऑफ़ कोड लिख रहा हूँ, कुछ लिख रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर मैं अचानक मेरा मन करता है कि मैं ए में कुछ एक इंटीजर स्टोर कर दूँ, ठीक है? तो यहाँ पर ये वही ए है, ठीक है? यहाँ पर मैं अगर प्रिंट करना चाहूँ तो भी एट प्रिंट होगा। अगर मैं इसे कमेंट आउट कर देता हूँ, मुझे यहाँ पर इसे कमेंट आउट करने की ज़रूरत है ताकि ये कोई एरर ना दे मुझे। तो यहाँ पर मैंने इसे कमेंट आउट कर दिया। अब मैं यहाँ पर इसे जब रन करूँगा तो ये मेरे पास एट आ गया, ठीक है? तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ए का ए का डेटा टाइप जो था वो पहले स्ट्रिंग था और अभी इंटीजर हो गया। जबकि दूसरे लैंग्वेजेस में ऐसी ये अगर तुम करोगे तो तुम्हें प्रॉब्लम आएगी, ठीक है, एरर आ जाएगा। तो यहाँ पर तुम डेटा टाइप को भी चेंज कर पा रहे हो अपने पूरे प्रोग्राम में। तो इस तरह इसलिए हम कहते हैं कि पाइथन जो है वो डायनेमिक टाइप को सपोर्ट करती है, Dynamic Typing को सपोर्ट करती है। अब अगर तुम्हें अपने प्रोग्राम में कुछ प्रिंट करवाना हो तो तुम कैसे करवाते हो? यहाँ तुम प्रिंट लिखते हो, यहाँ कोई स्ट्रिंग डाल देते हो, जैसे कि हेलो, ठीक है। तो इस तरह से तुम एक आउटपुट करवा सकते हो, ठीक है। इसे अगर तुम रन करो तुम्हारे आउटपुट स्ट्रिंग में हेलो आ जाता है, ठीक है। अब यहीं पर अगर तुम्हें यूज़र से कोई इनपुट लेना हो तो तुम कैसे करोगे, ठीक है। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, मान लेते हैं कि हेलो लिखा हुआ आए और मैं चाहता हूँ कि एक वेरिएबल हो उसमें मैं यूज़र का नाम एंटर करूँ सिर्फ, ठीक है, नाम असाइन कर दूँ। तो यहाँ पर मैं यहाँ नाम, इस नेम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ, ठीक है। इसमें मैं यूज़र से इनपुट करवाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं इनपुट फंक्शन का यूज़ करूँगा। यहाँ पर इनपुट एक न्यू फंक्शन है जिसके बारे में तुम पहली बार शायद पढ़ रहे होगे। तो यहाँ पर मैं इनपुट फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर मैं मैं एक प्रॉम्प्ट डालूंगा, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं क्या डालूँगा, यहाँ पर मैंने ये डाल दिया, ठीक है। एक स्ट्रिंग यहाँ पर आएगी, यहाँ पर मैं उसमें लिखा हुआ आएगा एंटर your name, ठीक है, enter your enter your name और ये कोलोन मैं इस तरह से सजा के लिखता हूँ, ठीक है। ये काम आएगा तुम्हें, तुम भी इसे कॉपी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से नाम, इस नेम का एक वेरिएबल बना लिया और उसमें मैं क्या कर रहा हूँ कि ये प्रॉम्प्ट डाल रहा हूँ, ठीक है। यानी कि पहले ये मेरा प्रिंट होगा हेलो और उसके बाद फिर ये प्रिंट होगा, यहाँ पर इसके अंदर इनपुट के अंदर जो लिखा हुआ है ये प्रिंट होगा और उसके बाद यूज़र को कुछ एंटर करना पड़ेगा, ठीक है। और वो यूज़र जो एंटर करेगा वो इस वेरिएबल में असाइन हो जाएगा। यानी कि अगर मैं इसके बाद प्रिंट करवाना चाहूँ कि your name is, ठीक है, और उसके बाद मैं यहाँ पर एक कॉमा देके मैंने यहाँ पर नाम लिख लिया, ठीक है। तो अभी क्या होगा, पहले हेलो प्रिंट होगा, ये लो हेलो प्रिंट हो गया। उसके बाद मेरे पास लिखा हुआ आ रहा है एंटर your name, यहाँ पर मैं नाम प्रिंट करता हूँ, नाम एंटर करता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर नाम एंटर कर दिया। अब ये मेरे को खुद बता रहा है कि तुम्हारा नाम ये है, ठीक है। तो ये कैसे हो रहा है, पहले ये हेलो प्रिंट कर रहा है, यहाँ पर इनपुट फंक्शन से ये मेरा नाम मेरे से पूछ रहा है, ठीक है। इस तरह से ये इसने मेरे से नाम पूछा, यहाँ पर ये पूछ लिया और जो कुछ भी मैंने यहाँ पर एंटर किया, ठीक है, यहाँ पर मैंने जो कुछ भी एंटर किया वो इस वेरिएबल में चला गया और फिर यहाँ पर जो प्रिंट हो रहा है your name is, और फिर इस वेरिएबल को मैंने यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। तो your name is Rajnath, इस तरह से ये प्रिंट हो गया। तो इस तरह से मेरा इनपुट फंक्शन काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पर तुम एक चीज़ ध्यान दो कि यहाँ पर मैंने स्ट्रिंग के फॉर्मेट में अपना नाम डाला है, ठीक है। अब नाम है तो वो स्ट्रिंग के फॉर्मेट में ही होगा, जाहिर सी बात है। लेकिन क्या होगा कि अगर मुझे कोई नंबर प्रिंट करवाना हो या फिर मेरे को कोई फ्लोटिंग नंबर मेरे को यहाँ पर इनपुट करवाना हो तो मैं क्या करूँगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं तो उसके लिए मैं किसी भी डेटा टाइप को यूज़ कर सकता हूँ। जैसे मुझे इंटीजर में एंटर करवाना है, ठीक है, इस चीज़ को, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर यहाँ लिखूँगा मैं इंट फंक्शन का यूज़ करूँगा। यहाँ पर मैंने इंट लिखा और इस चीज़ को इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये जो पूरी चीज़ है वो इंट के अंदर है, ठीक है। यानी कि अब ये इसकी जो वैल्यू जो भी आएगी वो इंट में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं एंटर your name करूँ, ठीक है, तो एंटर your name करूँ, यहाँ पर मैं कुछ जे डालता हूँ, ठीक है। तो जे तो कोई इंटीजर है नहीं, यहाँ पर मैं एंटर करूँगा तो ये मेरे को एरर दे रहा है, ठीक है, जाहिर सी बात है, क्योंकि यहाँ पर मैंने इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा हूँ यहाँ पर इसको, तो इंटीजर को कन्वर्ट तो हो नहीं पाएगा। अब जे तो इंटीजर में कन्वर्ट हो नहीं पाएगा ना। यहाँ पर एंटर your name पूछ रहा है, अब मैं यहाँ पर सिर्फ वाई लिखूँ, यहाँ पर ये भी, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि नाम में सेवन एट यानी सेवेंटी एट मैंने लिख दिया, ठीक है, your name is seventy eight ये लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से तुम डेटा टाइप का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो उस डेटा टाइप में इनपुट लेने के लिए। और तुम्हें अगर स्ट्रिंग में चाहिए तो तुम स्ट्रिंग, तुम्हें स्ट्रिंग लिखने की ज़रूरत नहीं है, बाय डिफॉल्ट ये स्ट्रिंग में होता है। अगर तुम्हें लिखना भी है तो तुम यहाँ पर एस टी आर लिख दो। अब ज़रा मैं यहाँ पर इसे रन करके देखता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर डाल दूँ अपना नाम तो यहाँ पर इस तरह से काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एस टी आर मैंने यहाँ पर फंक्शन यूज़ किया हुआ है, स्ट्रिंग फंक्शन। तुम यहाँ पर फ्लोट यूज़ कर सकते हो, उसमें तुम्हारा फ्लोट इनपुट आएगा। लेकिन यहाँ पर मुझे स्ट्रिंग लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्ट्रिंग जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग ही होता है यहाँ पर, ठीक है। ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा इनपुट जो है वो स्ट्रिंग में आता है। और एक और चीज़ है यहाँ पर, कौन सी चीज़ है, इवैल। अगर मैं यहाँ पर इवैल लिख दूँ, इवैल एक फंक्शन है, ठीक है। वो क्या करेगा, अपने आप डिटेक्ट करना चाहेगा तुमने जो इनपुट डाला है वो किस डेटा टाइप को, वो किस डेटा टाइप का है, उस डेटा टाइप को वो इवैल करेगा और उसके बाद उस वेरिएबल में असाइन करेगा, ठीक है। तो ये इवैल क्या होता है, ज़रा मैं इसे रन करके दिखाता हूँ तुम्हें। एंटर योर नेम, अगर मैं यहाँ पर सेवन डालूँ तो क्या होगा, ठीक है, इसने सेवन पकड़ लिया, अच्छी बात है। अगर मैं यहाँ पर R A J N A T H, ठीक है, यहाँ पर मैंने अपना नाम डाला, अभी क्या होगा, देखो ये मुझे एक एरर दे रहा है, ठीक है। ये एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि जब भी हम कोई नंबर डालते हैं, ठीक है, तो उसे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि एक नंबर है, डायरेक्ट मैं उस नंबर को डाल देता हूँ, उसे मुझे कोई किसी डबल कोट्स में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर वो स्ट्रिंग होता है उस वक्त मुझे डबल कोट में डालने की ज़रूरत होती है अपने प्रोग्राम में, ठीक है। तो फिलहाल तो मैंने ये नंबर डाला हुआ है, ठीक है, तो नंबर को मैं ऐसे ही डाल सकता हूँ, ये आ सकता है। लेकिन अगर मुझे इसे ये बताना है, इस इनपुट वाले को ये बताना है कि मेरा, मैं जो इनपुट करने वाला हूँ वो एक स्ट्रिंग है, तो मुझे उसे वो देना भी पड़ेगा स्ट्रिंग के फॉर्मेट में। तो मैंने यहाँ पर ये जो लिखा है ये एक स्ट्रिंग के फॉर्म में दे दिया। अब मैं यहाँ पर एंटर करूँगा तो ये सिंपली मेरा नाम जो है वो आ गया, ठीक है। तो इवैल क्या करता है कि तुम्हारे फॉर्मेट को पकड़ता है, ठीक है। तुमने जो इनपुट किया है उस फॉर्मेट को वो पकड़ेगा और फिर उस चीज़ को समझ के इस वेरिएबल में असाइन कर देगा। इसका मैं एक और एग्जांपल देना चाहूँगा, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं फ्लोटिंग नंबर डालूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं फ्लोटिंग नंबर डालूँ जैसे कि 7.6, ये मैंने कर दिया। यहाँ एंटर करने के बाद ये आ रहा है, ठीक है। तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ये 7.6 इसने किस फॉर्म में स्टोर किया हुआ है, स्ट्रिंग के फॉर्मेट में या फिर क्या क्या किस फॉर्मेट में। तो उसके लिए यहाँ पर टाइप फंक्शन का हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ योर डेटा टाइप इज़, ठीक है, योर डेटा टाइप इज़, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ टाइप ऑफ नाम, ठीक है, यहाँ पर मैंने टाइप ऑफ नाम लिख दिया। अब मैं यहाँ पर इसे फिर से रन करूँ तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि मैंने यहाँ पर, मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एट, ठीक है, मैंने एट डाला, एट आ गया, और यहाँ पर मेरे को डेटा टाइप इंटीजर बता रहा है, ठीक है। ज़रा फिर से इसे ट्राई करते हैं, इस बार मैं एट पॉइंट ज़ीरो करता हूँ, ठीक है, क्या आएगा यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर ये फ्लोट आ रहा है। उसी तरह से अगर मैं कोई और नंबर ट्राई करूँ ज़ीरो पॉइंट सेवन या फिर सेवन पॉइंट सिक्स कुछ भी करूँ तो ये फ्लोट होगा, तुम्हें पता है। और फिर अगर मैं यहाँ पर कोई एक स्ट्रिंग डाल दूँ, क्या डालूँ, मैंने यहाँ पर के डाल दिया, एंटर करते हैं, ये स्ट्रिंग बता रहा है मुझे कि ये स्ट्रिंग है, ठीक है। तो ये वेल फंक्शन मेरे इनपुट देने के बिहेवियर को पकड़ रहा है, ठीक है, उस फॉर्मेट को पकड़ रहा है और फिर ये खुद ही पता कर रहा है कि ये क्या है, ठीक है। तो इस तरह से इवल फंक्शन जो है वो काम में आता है। और यहाँ पर अगर तुम ये करो, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पर मैं अगर स्ट्रिंग में इनपुट दूँ, जैसे कि अगर मैं इसे फिर से रन करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसे रन करता हूँ, तो मैं अगर इसे इनपुट दूँ तो यहाँ पर अगर मैं इसे इनपुट दूँ जे और बैक स्लैश एन के, ये लिख दिया मैंने और ये एक स्ट्रिंग बन गया, ठीक है। तो क्या होगा, ये बैक स्लैश एन क्या यहाँ पर Escape सीक्वेंस की तरह काम करेगा या नहीं करेगा? करेगा। एंटर करता हूँ, यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ ये जे ऊपर आया और के नीचे आया, क्योंकि ये एक स्ट्रिंग है, ठीक है। तो ये इस बिहेवियर को पकड़ रहा है, मैंने अभी भी तुम्हें बताया। तो इवैल फंक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है। अभी तो तुम्हें ज़्यादा काम इसका नहीं पड़ रहा हो, लेकिन जब तुम आगे लिस्ट और टपल सेट्स इन डेटा टाइप्स के बारे में पढ़ोगे तब तुम्हें काम पड़ेगा ये, ठीक है। तो इस तरह से इवैल फंक्शन का हम काम कर सकते हैं। और, और यहाँ पर मुझे बस एक बात और बतानी है कि प्रिंट फंक्शन में हम किस तरह से आर्ग्यूमेंट्स डाल सकते हैं। अभी तक मैंने तुम्हें सब बता ही दिया है, जब जब मैं तुम्हें प्रोग्राम बता रहा था तब तब मैं तुम्हें सब कुछ बता दिया है, एंड कैसे करें, सेपरेटर कैसे यूज़ करें, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ ये करता हूँ, यहाँ पर मैंने एक नई स्ट्रिंग, नई स्ट्रिंग डाल दी, ठीक है। फिर मैंने एक नई स्ट्रिंग यहाँ पर डाल दी, ठीक है। आ, हाँ, ये मैंने यहाँ पर एक नई स्ट्रिंग डाल दी। तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक प्रिंट होगा। फिर यहाँ पर ये सेपरेटर यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, स्पेस होता है, इसलिए यहाँ पर स्पेस आ जाएगा, फिर हेलो प्रिंट होगा, फिर यहाँ पर स्पेस आ जाएगा, फिर हाई प्रिंट होगा। ज़रा मैं इसे करके देखूँ, ये तुम देख सकते हो, ये मैंने जिस तरह से बोला उस तरह से ये प्रिंट हो गया है। और अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर मैं सेपरेटर को चेंज कर सकता हूँ, सेप इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या करना है मेरे को, सेप मैं चाहूँ तो यहाँ पर सेपरेटर में थ्री डाल सकता हूँ, ठीक है। और वो मैंने स्ट्रिंग के फॉर्मेट में डाला है, ठीक है। तो अब मैं इसे रन करके देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो जहाँ जहाँ कॉमा है वहाँ वहाँ थ्री आ गया है, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं कोई एक वेरिएबल डाल दूँ, ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ए इक्वल्स टू नाइन लिख दिया, तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि बीच में एक वेरिएबल डाल दूँ, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा your data type is space, नहीं, यहाँ पर लिखा हुआ आएगा your data type is, उसके बाद यहाँ पर स्पेस तो आएगा नहीं क्योंकि सेपरेटर थ्री है, तो यहाँ पर लिखा आएगा your data type is three, फिर आएगा नाइन यानी your data type is thirty nine, फिर थ्री यानी three nine three hello three hi, ठीक है। ज़रा मैं इसे रन करके देखूँ तो ये जिस तरह से मैंने बोला उस तरह से आ गया है, ठीक है। और तुम्हें पता होगा कि यहाँ पर by default end equals to back slash N लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके नीचे तो इसके नीचे यहाँ पर मैं अगर कोई एक प्रिंट में डाल दूँ कुछ, जैसे कि यहाँ पर मैंने कुछ भी डाल दिया, तो यहाँ पर कोई एक चेंज नहीं आने वाला, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर बैक स्लैश एन रहता ही है। अगर मैं इस बैक स्लैश एन को चेंज कर दूँ यहाँ पर और यहाँ पर एक स्पेस डाल दूँ, तो यहाँ पर इस यहाँ तक प्रिंट होने के बाद एक स्पेस आएगा और उसके बाद ये चीज़ प्रिंट होगा, ठीक है। यहाँ पर मैं कोई और कैरेक्टर डाल सकता हूँ, चाहे तो मैं कोई एक पैराग्राफ भी डाल सकता हूँ, मैं कुछ भी डाल सकता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर मैंने कुछ नहीं डाला है, मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग बस बनाया और उसके अंदर कुछ नहीं है, एक स्पेस भी नहीं है। अगर मैं इसे डालूँ तो ये डायरेक्ट आ जाएगा, डायरेक्ट प्रिंट होगा।